ओम शांति। आज 8 अप्रैल 2023 हम सुन रहे हैं साकार HINDI MURLI आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, किसी भी कारण से कुल कलंकित नहीं बनना है। धरत परिए धर्म ना छोड़िए, बाप से किया हुआ वचन सदा याद रहे। ये तुम्हारा ब्राह्मण जीवन है। प्रश्न, बच्चों को कौन सी खबरदारी हर कदम पर रखना बहुत बहुत जरूरी है? उत्तर, ईश्वर के सामने जो वचन लिया है, वायदा व प्रतिज्ञा की है, वो किसी भी हालत में निभाना है। यह खबरदारी रखना बहुत बहुत जरूरी है। कभी भी बाप का बनने के बाद कीचक बन उल्टे कर्म नहीं करना। अगर उल्टा कर्म किया तो धर्मराज पूरा पूरा हिसाब लेंगे। मनमत व परमत पर नहीं चलना, हर कदम पर श्रीमत याद रहे। आज का गीत, तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा भी तुम्ही हो। ओम शांति। शिव भगवान वाचो अपने बच्चों शालिग्रामी प्रति। शालिग्राम आत्मा को कहा जाता है। बच्चे ये भी जानते हैं हमारा परमपिता परमात्मा है जिसका नाम निराकार शिव ही है। वो कल्याणकारी है, वो मंगलमय है। व्यापारी लोग शिव डॉट बिंदु को कहते हैं। बाबा ने समझाया है बच्चे, आत्मा भी डॉट अर्थात बिंदु ही है जो भ्रुकुटी के बीच में रहती है, चमकता है अजब सितारा। ये तुम्हें बहुत सूक्ष्म अनुभव करना है। ये आत्मा की बात है ना, ये आसमान में जो तारा चमकता है ये तुम्हारा भ्रूजुगल में भी चमकना चाहिए। ये दो मिनट तुम्हें अनुभव करना चाहिए। ये तो पहले निश्चय करना है। बराबर हमारा निराकार बाबा शिव बाबा हमको पढ़ाते हैं, हम स्टूडेंट हैं। इस समय हमारा रूहानी जर्नी है, स्पिरिचुअल लेसन हम पढ़ रहे हैं। हमारा बाप है शिव और हम आत्मा है। रुद्र कहे तो भी निराकार है, सिर्फ नाम अलग है, चीज तो एक ही है। रुद्र को हो शिव को हो, बात ही एक ही है। वो है परमपिता परमात्मा, परे ते परे रहने वाला अर्थात परम धाम में रहने वाला, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप। ये बात को हमें गहन अनुभूति करे। सर्व आत्माओं का वो बाप है, टीचर है, सदगुरु है। ये निराकार आत्मा बोलती है साकार शरीर से, अर्थात जब संगम युग में ब्रह्मा तन में वो अवतरण करते हैं। तुम बच्चे सम्मुख बैठे हो ना, तो नशा चढ़ता है ना कि बराबर शिव बाबा हमको पढ़ाते हैं। इस समय हमें देवी देवता बनने के लिए हमारी रूहानी नशा भी चढ़ना चाहिए। हम स्टूडेंट हैं, बाबा का अपना शरीर तो है नहीं, कोई मातृगर्भ में भी नहीं आता।
बाकी हर एक आत्मा के शरीर का नाम अवश्य होता है, अपना अपना नाम है। परमात्मा का एक ही नाम है शिव, जो चलते आया चलते आया। तो बाप समझाते हैं, बच्चे मैं निराकार शिव हूँ, मेरा कोई नाम का कोई परिवर्तन नहीं होता। तुम्हारा तो जन्म बाई जन्म तुम्हारा परिवर्तन होता है। मैं तुम बच्चों के माफिक मनुष्य सृष्टि पर पुनर्जन्म लेने के लिए शरीर नहीं धारण करता हूँ, मातृगर्भ में नहीं आता हूँ जो तुम आते हो। तुम सब साकारी हो, मैं साकारी सिर्फ अभी इस समय बनता हूँ जब तुमको अभी देवी देवता बनाना है। ब्रह्मा तन में मैंने सहारा लिया, अभी अभी ही सिर्फ प्रवेश कर मैं पराता हूँ। इस समय है पार्ट मेरा चलता है, तो इनकी आत्मा, ब्रह्मा की आत्मा और तुम्हारी आत्मा सुनती है। मैं जो लेसन देता हूँ ये अच्छी रीति धारण हो तो बाप के साथ तुम्हारा प्रेम जुड़ जाएगा। ये बात तुम्हारा बहुत नेचुरल होना चाहिए, नेचुरल लगना चाहिए, फीलिंग होना चाहिए। परंतु बच्चों को शक्ल दिखाती है ना कि बाबा अनुभव करते हैं, इतना लाभ किसी का भी नहीं होते हैं। बाबा कहते हैं मोकरा खिल जाना चाहिए। बाबा को अगर तुम पहचान लिया ना, खुद को पहचान लिया ना, कनेक्टिविटी हो गया ना, तो चेहरा में एक रौनक आना चाहिए। जैसे कन्या पति के साथ मिलती है ना, जेवर आदि पहनती है तो मुखरा खिल जाता है। तुम बच्चों को ज्ञान श्रृंगार कराया जाता है। इस समय जो तुम ज्ञान सुनते हो, तुम्हारा अंग अंग अंग, तो ये आंतरिक शक्ति तुम्हारा जागृत होता है, तो खुशी का पारा चढ़ जाना चाहिए ना। बाबा तुम्हें कोई साकार रूप में नहीं फंसाते हैं। जो देहधारी दुनिया में अक्सर चलते रहते हैं, देहधारी देह के दुनिया में फंसाते हैं, रूप यौवन में फंसाते हैं, और सब तो देह अभिमानी ना अपने साकार तन में ही फंसाते रहते हैं। दुनिया में कितना कितना कहानियां बनते हैं। ये तो बाप कहते हैं, बाप कहते हैं मोक्ष निराकार बाप को याद करो। इस समय यही तुम्हारा सबसे उत्तम प्यार है। हे लाडले बच्चे, हे आत्माएं, मैं परमात्मा इस ब्रह्मा तन से तुम बच्चों को मैं पराता हूँ, नहीं तो मैं कैसे आऊँ, कैसे पराऊँ, तुम्हें देवी देवता कैसे बनाऊँ। पावन बनाने के लिए शरीर तो जरूर चाहिए ना। तो ये ब्रह्मा बीच में दलाल बनता है। ये ड्रामा में उनका पार्ट ऐसा नोद है। शरीर बिगड़ तो मैं आ नहीं सकता, परा भी नहीं सकता। जैसे ब्राह्मणों को खिलाते हैं ना, तो आत्मा को बुलाते हैं। ब्राह्मण को तो कुछ होता थोड़ी ही है, वो तो बीच में साक्षी होकर के रहते हैं। आत्मा तो आत्मा बोलती है, समाचार सुनाती है, तो वो भी होता है ड्रामा अनुसार, सबका बारे में नहीं होता। तो ये साक्षात्कार भी है, तो ये ड्रामा भी है। ड्रामा में नोंद है, जो है जो नोंद है वो सुनाएंगे। तो उनको पितृ भी कहा जाता, सोल को पितृ कहा जाता है ना। तो ये भी तुम इस समय अनुभव करते हो। जो एक शरीर छोड़ जाए दूसरा शरीर लेते हैं। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा है ज्ञान सागर।
तो पानी के सागर की कोई बात नहीं। जो तुम बार बार जाकर डुबकी लगाते हो, मनुष्य बहुत बड़ा सिजरा रखते हैं, फिर वो सरनेम पर जाता है तो ये चलते ही रहते हैं, चलते ही रहते हैं। यह है श्री श्री शिव बाबा की माला। तुम बच्चे हो और आत्मा होने से तो शिव बाबा का साथ तुम्हारा ये अनोखा रिश्ता जुड़ जाता है। बाबा कहते हे बच्चे, देही अभिमानी बनकर बाप को पूरा याद करना है। तुम अपने को आत्मा समझ बाप को याद करेंगे तो तुम्हारे विकर्म दग्ध होंगे, और कोई उपाय नहीं, नहीं तो बहुत डंडे खाने पड़ेंगे। बाप बार बार कहते हैं, ये बाबा का बहुत बड़ा चेतावनी है, बच्चे भूलो मत। परंतु फिर भी माया भुला देती है। ये बाबा को बहुत दुख लगता है। बाबा रहम दिल है ना। बाबा कहते बच्चे अपने पास चार्ट रखो, कितना समय हम बाबा को याद करते हैं, कितना समय हम व्यर्थ गवाते हैं। एक घड़ी याद करना शुरू करो तो फिर प्रैक्टिस पढ़ते जाएंगे, पाँच मिनट दस मिनट ऐसे ऐसे करते एक घंटा दो घंटा आठ घंटा अंतिम तक तुम्हारा हो जाएगा। ऐसी अवस्था जमाओ जो अंतों में एक बाबा की ही याद रहे, एक बाबा दूसरा ना कोई। ऐसी याद में रहने वाली ही विजय माला के आठ रत्न बनते हैं, जिसमें बहुत मेहनत है। मेहनत चाहिए, बगैर मेहनत तो तुम इतना पास हुई दानर बन नहीं सकते हो। जितना जो करेंगे सो पाएंगे, करेंगे पाएंगे, कृपा का कोई बात नहीं। सन्यासी लोग तो घर बार छोड़ जाते हैं, फिर जाकर के महलों में रहते हैं, जाकर के बैठते हैं। वास्तव में ये तो लॉ नहीं, त्याग किया तो त्याग किया, तो फिर महलों में क्यों? तो तुमको तो सतयुग में महल मिलेगा, सोने मिलेगा, अतः धन मिलेगा। इसीलिए तुम्हें इस समय सादा जीवन अपनाते हो, त्याग करते हो, तपस्या करते हो, विकार को तुम जीवन से विदाई कर देते हो। तो बाप गले लगाकर पुचकार करते हैं, मीठे बच्चे, तो तुम चाहते हो हम शाहूकार ते शाहूकार बने, तो ऐसा पुरुषार्थ करो ना, भविष्य के लिए तुम्हें अतः प्रारब्ध मिल जाएंगे। तो यही उपाय है, यही विधि है, कोई शॉर्टकट नहीं। बाकी यहाँ की शाहूकारी तो मिट्टी में मिल जाएंगे, आंखों का सामने जल जाएंगे, पड़ जाएंगे। किन की दबी रहेगी धूल में, किन को चोर तो किन को चोरी करे, किन को डाका डाले, कितना भी तो अंतिम समय में दृश्य होगा, बात मत पूछो। एक्सीडेंट होने, होने से आग लगती रहती है ना, एरोप्लेन गिरते हैं तो चोर लोग झट लूट मार कर सामान चोरी कर भाग जाते हैं। सो अभी तो ये बॉम्ब्स आदि बने हुए हैं ना, तो ये तो गिरेंगे, इसमें तो ढेर के ढेर मर जाएंगे, तो ये, ये दृश्य तुम देख नहीं पाएंगे। ये अभी की बातें फिर गई हुई हैं। जो भी लाखपति आदि हैं सब खत्म हो जाएंगे, कोई देहभान नहीं रहेगा। अमेरिका देखो कितना साहूकार है, इस मृत्यु लोक में अमेरिका जैसे तो बहुतों के लिए स्वर्ग है, परंतु रुन्नों के पानी मिसल अभी है तो थोड़ा दिन बाद नहीं रहेगा, तो पानी पानी हो जाएगा। तो ये तुम जानते हो, वो खुद ही समझते हैं।
तो मौत तो बेशक सामने खड़ा है, जरूर भगवान भी होगा ना। तो भगवान तो ऊपर से देख रहा है, तो भगवान का लॉ भी एक होगा ना। तो बच्चे ही ब्राह्मण अपने को कहलाते, तुम दादे से क्या करते हो, वर्षा लेते हो, प्रॉपर्टी मिलता है। श्रीमत तो श्रेष्ठ गाई हुई है ना, तो उस पर तुम्हें चलना चाहिए, इससे तुम्हें कोई उल्टा नहीं चलना चाहिए। देवता तुम्हें बनना है, लक्ष्य बाबा ने दिया है। तो बाप कहते हैं इस समय हर एक दुर्योधन और द्रौपदी ही है, सारा संसार ऐसा बन गया। एक कथा में है द्रौपदी किसके घर में रही तो कीचक उनके पिछाड़ी पड़ी। द्रौपदी तो वास्तव में सब ठहरी ना, तो तुम्हारा सबर सबका जीवन अभी द्रौपदी जैसा बन गया, दुख भरा जीवन बन गया। कुमारी अथवा माता सब द्रौपदी ही तो है। कन्याएं सर्विस पर जाती है तो कीचक पिछाड़ी में पड़ते हैं, तो इससे भी तुम्हें बचाने के लिए कोई तो होगा ना। फिर लिखा है भीम ने कीचक को मारा, तो भीम रूपी बाबा का शक्ति तुम्हें बचाते हैं। कीचक माना एकदम गंदे जो पिछाड़ी पड़ते हैं। अब तुम बाप के बच्चे ब्राह्मण बने हो ना, देवता बनने के लिए ब्राह्मण सो फरिश्ता सो देवता, तो ब्राह्मण कुल को कलंकित नहीं लगाना है, कलंक नहीं लगाना। अगर लगाया तो तुम्हें बेशक तुम तुम्हारा बहुत सर्वनाश होगा, सत्यानाश होगा। कलंक लगाएंगे तो कुल कलंकित बन जाएंगे। कुल कलंकित का तो कभी मुख भी नहीं देखना चाहिए। इतना स्ट्रिक्ट बाबा ने बात उबाचू बताते हैं। उन जैसा पाप आत्मा दुनिया में कोई होता ही नहीं। तो महामूर्ख को देखना है तो यहाँ आकर के देखो। तो यहाँ बेहद का बाप जो आकर स्वर्ग का मालिक बनाते हैं उनको भी तलाक दे देते हैं, तो ये महामूर्खों का काम हुआ ना। तो उनको अजामिल पापी कहा जाता, परंतु अजामिल जैसे पापियों का भी उद्धार तो होता ही है ना। तो कैसे होगा? सजाए खाकर बहुत पीड़ित होते हैं, आत्माओं को बड़ा दुख होता है। परमपिता परमात्मा बेहद के बाप को फारकती दे देते हैं। तो इन जैसा पापात्मा इस दुनिया में कोई होता ही नहीं। दुनिया तो बहुत गंदी है ना, बड़ी खबरदारी रखनी चाहिए। गंदी दुनिया में हमें थोड़ा दिन और रहना है, हमें पुरुषार्थ करना है। पहले पहले जब भट्टी में रहे तो कितने माता पिता को संभाल करनी पड़ी। माया बड़ी जबरदस्त है, इसीलिए बाबा कहते बच्चे इतना ताकत है जो पवित्र रहो, बाप से वर्षा लो, इतना ताकत है तुम्हारे पास। तो बुद्धि कहती है जब हम बाबा का बच्चा बने तो बच्चे बन करके बाप का नाम बदनाम थोड़ी ही करेंगे हम, हम तो विजयी बन करके दिखाएंगे। बाप कहते बच्चे मैं आकर तुम बच्चों को पावन बनाने की कितना मेहनत करता हूँ, पतित दुनिया पतित शरीर में मैं आता हूँ, तो ये मेरा कितना कठिन, तो मेरा मेरे लिए कितना कठिन काम है ना। फिर भी कलंक लगाया तो याद रखना बहुत कड़ी सजाएं खानी पड़ेगी। यहाँ तो प्राप्ति बहुत है, प्राप्ति को देखो, प्राप्ति का लिस्ट बनाओ। स्वर्ग का मालिक बनते हो तुम तो इतना खुशी तुम्हारा दिल उगार जाना चाहिए। लेकिन चलते चलते बाप का हाथ छोड़ा तो एकदम मिट्टी में मिल जाएंगे। तो ये भी बाबा ने सावधानी दिया है। सम्मुख रहने वालों को भी माया नाक से पकड़ लेती है, इसीलिए बहुत खबरदार रहना बच्चे। बाप का बनकर प्रतिज्ञा कर, फिर पवित्र ना रहे तो भी बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी। तो ईश्वर के साथ वचन कर पूरा निभाना है। ईश्वर साथ वचन अथवा प्रतिज्ञा करना यह बात अभी ही होता है। तो इस सारे तो ये ड्रामा में अभी का ही पार्ट है और कभी नहीं होगा। शिव बाबा कहते बच्चे प्रतिज्ञा करो तो हम पवित्र बन भारत को स्वर्ग अवश्य बनाएंगे। अगर प्रतिज्ञा तोड़ी तो खलास, हमारा ब्राह्मण जीवन खलास हो जाएंगे। धरत परिए धर्म ना छोड़िए, मर जाओ तो भी यह प्रतिज्ञा नहीं तोड़ना। तो जबान करके फिर बदल जाते हैं ना, कोई भी ऐसा ऐसा है तो इसीलिए बाबा बार बार बच्चों को सावधानी देते हैं। अभी तुम जवान करते हो परमपिता परमात्मा के साथ, ये कोई साधारण कोई मनुष्य आत्मा का साथ नहीं। अगर जबान कर बदल गए तो धर्मराज द्वारा दंड बहुत खाना पड़ेगा, कड़ा सजा खाना पड़ेगा। फल देने वाला तो बाप है ना, दान पुण्य का भी फल दिलाते हैं तो पाप की सजा भी दिलाते हैं, तो इससे कोई मुक्त तो नहीं हो पाते। करण करावनहार है तो तुमको बड़ा खबरदार रहना चाहिए। यहाँ तो सम्मुख बैठे हो, तुम स्टूडेंट होकर के बैठे हो, बाहर में तो हंस को बगुला के साथ रहना पड़ता है, तो बहुत मुश्किल तुम्हारा जीवन बिताना है। बाप कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहते काके मामे चाचे को देखते एक बाप को ही याद करो, एक बाबा दूसरा ना कोई। पुण्य आत्मा बनना है ना, पापों से बचेंगे तब जब योग में रहेंगे। बॉक्सिंग में खबरदारी चाहिए, नहीं तो माया कभी पीट कर घोषा मार देगी। ये कोई कॉमन सत्संग नहीं बच्चे, यह है ईश्वरीय सत्संग। बहुत बहुत सावधान रखना चाहिए, रहना चाहिए। अच्छा, मात पिता बाप दादा का मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति नंबर बार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, बाप से जो प्रतिज्ञा की है उस पर कायम रहना है, कभी भी जबान देकर के बदलना नहीं है, बहुत बहुत खबरदार रहना है। नंबर दो, अपना और दूसरों का ज्ञान श्रृंगार करना है, कभी भी देह अभिमानी बन साकार शरीर में न फंसना है, न किसी को फंसाना है, यह महा अपराध है। आज का वरदान, हर आत्मा को सेकंड में मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकार दिलाने वाले मास्टर सदगुरु भव।
अभी तक मास्टर दाता व मास्टर शिक्षक का पार्ट बजा रहे हो, लेकिन अभी सदगुरु के बच्चे बन गोती और सदगति के वरदाता का पार्ट तुम्हें बजाना है। ये कठिन पुरुषार्थ तुम्हें करना चाहिए। मास्टर सदगुरु अर्थात संपूर्ण फॉलो करने वाले, जो बाबा ने करते हैं वो तुम्हें भी करना होगा। सदगुरु के वचन सदा संपूर्ण रीति चलने वाले, ऐसे मास्टर सदगुरु ही सेकंड में नजर से निहाल करके अर्थात मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकार दिलाने की सेवा कर सकते हैं। आज का स्लोगन, आज्ञाकारी बनो तो बाप दादा के दिल की दुआएं अवश्य प्राप्त होती रहेगी। आज का समान, मैं मास्टर सदगुरु आत्मा हूँ। अच्छा, ओम शांति। ओम शांति। आज नाइन्थ अप्रैल 23 हम सुन रहे हैं अव्यक्त बाप दादा के आज के HINDI MURLI. इस मुरली बाप दादा पहले बार चलाई थे नाइन्थ मार्च 1994 में। आज फिर से हम इसका रिवाइज बानी सुन रहे हैं। आज का महावाक्य है न्यारा प्यारा वंडरफुल स्नेह और सुख भरा अवतरण शिव जयंती, बाप का भी जयंती और बच्चों का भी जयंती। आज त्रिदेव रचता बाप अपने पूज्य शालिग्राम बच्चों से मिलने आए हैं। ये हमारे लिए बहुत खुशी का बात है। जैसे बिंदु ज्योति स्वरूप बाप की पूजा होती है ना संसार में, बाप एक त्रिमूर्ति शिव गाया हुआ है और पूजा जाता है, और आप शालिग्राम आत्माएं अनेक हो, आप ऐसा बहुत कर्म किया है जिसके लिए आपका भी पूजा होता है। पूजा दोनों की होती है, क्योंकि बाप ने सभी बच्चों को अपने समान पूज्य बनाया है ना। कभी भी शालिग्राम को देखते हो तो क्या अनुभव करते हो? जब इस समय ओरिजिनल ज्ञान को तुम जानते हो तो शालिग्राम को देखते हो तो क्या अनुभव होता है? तो ये, ये हम ही हैं ऐसे लगता है, मन में ये संकल्प आता है। तो बाबा ने बच्चों को समान तो क्या, लेकिन अपने से भी श्रेष्ठ पूज्य बनाया है ना, अपने से भी महान, अपने से भी उज्जवल बनाया है। बच्चों की पूजा डबल रूप में होती है, शालिग्राम रूप में भी होती है, देव रूप में भी होती है। तो बाप की पूजा एक ही शिवलिंगों के रूप में होती है। तो इससे बाप से भी बच्चा ऊपर बाबा बनाते हैं। आप बच्चों की शालिग्राम रूप में भी पूजा होती है और देव आत्माओं के रूप में भी पूजा होती है। तो आप कितना भाग्यशाली हो ना। तो बाप से भी ज़्यादा डबल रूप की पूजा के अधिकारी आत्माएं आप ही हो। ऐसे बाबा बच्चों को ऊपर उठाते हैं, सम्मान देते हैं। जैसे डबल विदेशी कहलाते हो ना, तो डबल पूजा भी आपको होता है। कहाँ कहाँ भक्त लोग, भक्त लोग शिव की प्रतिमा को ताज डाल देते हैं, क्योंकि ताजधारी बनाया है, इसीलिए कहाँ कहाँ ताज दिखा देते हैं। बच्चे को ताजधारी बनाते हैं, इसी, इसीलिए भक्त बाप को भी ताजधारी बनाते हैं, ताजधारी दिखाते हैं। लेकिन बाप कभी भी रत्न जड़ित सोने चांदी के ताजधारी नहीं बनते हैं। ये सच बात बाबा बताते हैं, क्योंकि ताज धारण होता है प्रैक्टिकल रूप में शरीर, शरीर के ऊपर पे जो मस्तक है, मस्तक में तो ता-, ताज पहना जाता है। तो बाबा कहते तो निराकार बाप को मस्तक है क्या? नहीं है ना। शरीर ही नहीं है तो ताज क्या धारण करेंगे, कहाँ पिठाएंगे, कहाँ पहनाएंगे। लेकिन स्नेह के कारण तो भक्तों ने बाबा को ताज दिखा देते हैं, यह भावना है। तो बाप ने बच्चों को अपने से भी आगे रखा है ना। इतनी खुशी और इतनी श्रेष्ठ स्मृति रहती है। जो साकार में तुमको बनाते हैं, इसका खुशी तुम्हारी होना चाहिए, इसका ज्ञान तुम्हारे पास है। बाप दादा को अपनी जयंती मनाने की खुशी नहीं है, लेकिन आप सबकी भी जयंती है, ये खुशी बाबा का है। इसीलिए बच्चों के जयंती की खुशी है, क्योंकि बाप अकेला कुछ नहीं कर सकता। बाबा दुनिया में आए और बच्चे ना हो तो ये कुछ पॉसिबल नहीं, और आप भी अकेला कुछ नहीं कर सकते हो। आप सभी इकट्ठे हो जाए और बाबा आए नहीं तो आप क्या करेंगे? तो चाहे कहीं कहीं कोई कोई बच्चों को थोड़ा थोड़ा देहभान आ जाता है कि मैं ही करने वाला हूँ, लेकिन सिवाय बाप के सफलता बच्चों को कभी नहीं मिलता। ये सबसे बड़ा सच बात है। तो न बाप अकेला कुछ कर सकता, न बच्चे अकेले कुछ कर सकता है, यह हकीकत है। अगर बाप बच्चों से मिलन मना, मनाने भी साकार में चाहे व आकार में भी चाहे तो ब्रह्मा का आधार लेना ही पड़ता है। ये बीच में ब्रह्मा का शरीर बहुत बहुत जरूरी है। तो ब्रह्मा के बिना भी कुछ नहीं कर सकता, बाबा अकेला कुछ नहीं कर सकता, बच्चों के बिना कुछ नहीं कर सकता, ब्रह्मा के बिना भी कुछ नहीं कर सकता। माध्यम के बिना साकार मिलन नहीं मना सकते हैं। यह अविनाशी राय है। तो कितना प्यार बाप का बच्चों से है, और बच्चों का बाप से होना चाहिए। ये बाबा कहते हैं ये महामिलन इस समय हो रहा है, तो ये मिलन का खुशी, मिलन का तो स्नेह प्यार तुम्हारे में होना चाहिए, बाबा का भी होता है। तो एक दो के बिना कुछ नहीं कर सकते हैं, ये सच तो जान लिया ना। अगर बाप को किनारा किया, साथ नहीं रखा, तो अकेले कुछ कर सकते हो क्या? तो बाप कर सकता है क्या? तो बाप भी नहीं कर सकता, बच्चा भी नहीं कर सकता। तो ये बाप और बच्चों का साथ साथ दिव्य जन्म लेना, साथ साथ biswa paribartan करना और साथ साथ अपने स्वीट होम में जाना, तो ये ड्रामा की अविनाशी नोंद है। ये तीनों सच बातों के लिए तो ये ड्रामा में जो पार्ट भरा हुआ है, तो इससे बहुत बहुत खुशी होना चाहिए। इसको कोई बदल नहीं सकता, ड्रामा में वो नोदा हुआ है, तो यो नोद अच्छी है ना, प्यारी लगती है ना, जो अभी तुम जानते हो। तो आज सब बाप का बर्थडे मनाने आए हो ना, या अपना बर्थडे मनाने आया हो? बाबा कहेंगे आपका और आप बच्चे कहेंगे बाप का। तो ये दोनों एक दूसरों का जन्मदिन मनाने आए हो, ये कितना सुखद अनुभूति है। तो ये दिव्य अवतरण जिसको शिव जयंती व शिवरात्रि कहते हैं, तो कितना आत्माओं के लिए तो स्नेह भरा सुख भरा अवतरण है ना। तो बाप नहीं आते तो ये दुनिया तम प्रधान तम प्रधान ही रह जाते, ये प्रकृति भी पांच तत्व भी तो ये शत प्रधान नहीं हो पाते। सतयुग में भी ऐसा बर्थडे कभी नहीं मनाएंगे। सतयुग में आत्माएं आत्माओं का बर्थडे मनाएंगे, लेकिन इस समय आत्माएं परमात्मा का बर्थडे मनाती हैं। ये कितना बड़ा लॉटरी तुम्हें मिली है, कितना बड़ा सुयोग तुम्हें मिली है। सारे कल्पों में ऐसा न्यारा और प्यारा वंडरफुल बर्थडे जो एक ही समय पर बाप का भी हो और बच्चों का भी हो, और कभी नहीं होता। ऐसा कभी होता है क्या? कभी नहीं। अगर तारीख एक भी होगा तो वर्षों का तो या मास का तो कोई फर्क पड़ेगा ना, डेट का भी अंतर पड़ेगा। बाप और बच्चों का तो एक ही दिन में कैसे संभव है? लेकिन ये अवतरण, ये अवतरण दिवस कितना वंडरफुल है जो बाप और बच्चों का साथ साथ है। तो ये विशेष गहराई बात को तुम मनन चिंतन करो, इस पर विशेष विशेष तुम्हें मनोयोगी होना। इस यादगार दिवस पर विशेष भक्त लोग तो विशेष भक्त लोग भी विशेषताओं से ये दिवस मनाते हैं। दो विशेषताएं कौन सी हैं? दो विशेषताओं पर तो जोर दे करके ये दिन मनाते हैं। एक विशेष व्रत धारण करते हैं और दूसरा स्वयं को समर्पित ना करते हुए और किसी को किसी को बलि चढ़ाते हैं।
तो बलि चढ़ाना और व्रत धारण करना, ये दोनों विशेषता इस दिवस का ही यादगार है। तो अनेक प्रकार की व्रत धारण करते हैं भक्त लोग, चाहे कोई भोजन का व्रत करते हैं, चाहे कोई जागरण का करते हैं, कोई दूर दूर से पैदल करते हुए चलने का व्रत करते हैं। कितना भी थक जाए लेकिन व्रत अपना पूरा करेंगे ही, चाहे कितना दिन भी लगे जाए, कितना समय भी लगे, लेकिन व्रत नहीं छोड़ेंगे। तो यो यादगार किसकी कॉपी है? इसका तो ज्ञान तुम्हारे पास है ना। आपका है ब्राह्मण जीवन का व्रत और भक्तों का है एक दिन का व्रत। तो आपको जानकर के कितना खुशी होता है ना। तो आपने भी जब ब्राह्मण जन्म व दिव्य व्रत लिया तो क्या व्रत लिया, इसका भी विशेषता आपको मालूम होना चाहिए ना। भक्त तो एक दो विशेष कारण से ये दिन मनाते हैं। सदा अज्ञान नींद से जागरण का व्रत लिया ना, कि थोड़ा थोड़ा नींद करेंगे यह व्रत लिया कि वो आप इस समय ब्राह्मण विशेष आत्मा हो, या थोड़े थोड़े झोटके खा लेंगे, ऐसे तो नहीं किया ना। तो आप सभी ने भी शिव जयंती व दिव्य बर्थडे पर जागरण का व्रत लिया, इसीलिए भक्त भी यादगार रूप में जागरण करते हैं। आप प्रैक्टिकल करते हो, भक्त यादगार करते हैं। और आप सबने भी शुद्ध भोजन का व्रत लिया, इसीलिए भक्त लोग भी कुछ भी हो जाए, चाहे बीमार भी हो जाए तो भी अन्नों के व्रतों को तोड़ेंगे नहीं। तो आप सब भी तो कोई भी मन के आगे तन के आगे परिस्थिति आ जाए तो व्रत तोड़ेंगे क्या? कुछ भी मिक्स खा लेंगे क्या? नहीं खाएंगे ना। कोई देखता है नहीं, चलो खा लिया, ऐसा तो नहीं करते हो। अपना नियम पक्का रखते हो ना कि कच्चे हो। कभी-कभी देख कर के थोड़ा दिल होती है क्या ये खा लो ये खा लो, तो एक ही जैसा खाना खाते खाते आप बोर हो जाते हो ना। कभी दूसरा भी खाने के दिल होते हैं क्या? ऐसा संकल्प आता है? नहीं आता है ना। अच्छा, इसमें अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप तो एशिया व रशिया सभी पक्के हो ना, या थोड़े थोड़े कच्चे भी हो? तो डबल विदेशी सभी पास हो गए और भारत वाले तो पास है ही ना। तो भारत वाले को फिर भी सहज है, डबल विदेशियों को इसमें डबल मेहनत करना पड़ता है, लेकिन पास हो इसकी बहुत बहुत मुबारक है, मुबारक है, मुबारक है। तो एक बर्थडे की मुबारक, दूसरी पास होने की मुबारक, और तीसरा कभी भी हलचल में ना आए, सदा अचल रहना, इसमें पास हो।
इसमें कह देते हैं क्या, हा? क्या करें, समटाइम समटाइम कुछ हो जाता है। आज बाप दादा ने डबल विदेशियों के लिए बहुत रमणीक भाषा इमर्ज की, समटाइम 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 कुछ एंजॉय करें, क्योंकि डबल विदेशी एंजॉय ज़्यादा पसंद करते हैं ना, कुछ होना चाहिए, कुछ एंजॉय हो, ऐसे शांत शांत तो क्या रहे। तो बाप दादा शिवरात्रि पर इन शब्दों का सभी से दृढ़ व्रत कराते हैं। जो तुम्हारा वीकनेस है, वीकनेस को अभी दूर कराना चाहते हैं, व्रत लेने के लिए तैयार होना, वो दृढ़ता का व्रत तो अभी लेना ही है, तब तुम नर से नारायण बनेंगे, सतयुग का मालिक बनेंगे, कुछ करके दिखा पाएंगे। या जब सुनेंगे तब कहेंगे कि यह तो थोड़ा थोड़ा मुश्किल है, पहले तो मुश्किल शब्दों संकल्प में भी नहीं लाएंगे ना, तब तो तुम्हारा दृढ़ता पूरा होगा। ये व्रत लेने के लिए तैयार होना, सभी को तैयार होना चाहिए, तब बाप दादा आपको लेसन दे करके आगे बढ़ा सकते हैं। बहुत करके कमजोरी के ये शब्द कहते हैं ना कि क्या करें, व्हाट, तो अभी व्हाट नहीं कहो, कहना है, कहना हो तो व्हाट के बजाय तो क्या कहेंगे, फ्लाई करना अर्थात उड़ना, ये शब्दों को चेंज कर देना चाहिए, तभी आपका ब्राह्मण जीवन उज्जवल होता है। तो जब भी व्हाट शब्द आए तो ब्राह्मण डिक्शनरी में व्हाट के बजाय तो फ्लाई शब्दों को इस्तेमाल करो। दूसरा शब्द क्या बोलते हो तो व्हाई, क्यों, तो व्हाई को क्या करेंगे, अभी तो इसको भी चेंज करना चाहिए ना, तो वाई वाई करना चाहिए। सदा के लिए वाई वाई करेंगे या थोड़ा टाइम के लिए करेंगे, तो सदा के लिए नहीं करेंगे तो थोड़ा टाइम के लिए करेंगे तो ये वापस आ जाएंगे ना। और तीसरा शब्द क्या बोलते हो, हाउ, कैसे, तो ये हाउ कैसे नहीं, अर्थात नो मैं जानता हो, जानते हैं, कैसे नहीं, नो अर्थात जानने वाले। तुम इस समय अविनाशी नॉलेज प्राप्त करते हो ना, जब त्रिकालदर्शी बन जाएंगे, जानने वाले बन जाएंगे, तो फिर हाउ कहेंगे क्यों, हाउ तो नहीं कहेंगे। हाउ कहना माना हब्बा आना, तो हब्बा अच्छा लगता है क्या? इसीलिए यही शब्द है जो कमजोरी लाते हैं, जो हुआई, हाउ, ये शब्द नहीं कहना ब्राह्मण का डिक्शनरी में नहीं रहना चाहिए। यही शब्द है जो व्यर्थ संकल्पों का गेट खोलते हैं। तो सोचो, जब भी व्यर्थ संकल्पों की क्यों लगती है तो किस शब्दों से लगती है? इन्हीं शब्दों से लगता है ना। या क्यों होगा, या क्या हुआ, कैसे होगा, तो ये क्यों कहते हैं, फलाना ऐसा क्यों कहते हैं, ये कैसे होगा, अब क्या करें, कैसे करें, तो कमजोरी के या व्यर्थ संकल्पों के गेट तो ये शब्दों ही है ना। तो ये शब्दों को अभी चेंज करना है ना, इसको डिक्शनरी में चेंज कर दो, कभी भी तुम्हारा दोबारा ना हो। फिर क्या होगा, आप भी चेंज हो जाएंगे, ये शब्द भी चेंज हो जाएंगे। तो भक्त लोग आपको ही कॉपी कर रहे हैं ना, तो आप नहीं बदलेंगे तो भक्त क्यों आपको कॉपी करेंगे? तो आपकी बेहद की बात है, और उन्होंने हद के रूप में यादगार रखा है।
तो उनका क्या कसूर है? तो यो दृढ़ व्रत रखना, यही शिव जयंती बा शिवरात्रि मनाना है। तो ये यथार्थ होगा आपका जीवन में। मनाना अर्थात बनना, ऐसे नहीं सिर्फ केक काट लिया, लाइट जला दी, दीपक जला लिया, तो ये मनाना नहीं, कुछ खास आपको करना चाहिए। ये मनोरंजन भी आवश्यक है, बाबा मना नहीं करते, लेकिन इसके साथ साथ कुछ काटना है और कुछ जलाना भी है। तो ये आध्यात्मिक रूप में आपको ये काटना होगा, जलाना होगा, समझा? झंडा कौन सी लहराएंगे? तो ये तो यादगार के रूप में झंडा लहराते हो, लेकिन अपने दिल में बाप को हर संकल्प, बोल और कर्मों द्वारा सदा प्रत्यक्ष करने का झंडा दिल में लहराओ, ये होगा तुम्हारा परफेक्ट लहराएंगे। कोई भी संकल्प, बोल और कर्म ऐसा नहीं हो जो बाप को प्रत्यक्ष करने का नहीं हो, क्योंकि सबके दिल में बाप के स्नेह के कारण यही संकल्प है ना कि बाप को प्रत्यक्ष करना ही है। तो, तो कैसे करेंगे? सदा अपने संकल्प, बोल और कर्मों द्वारा दिल में प्रत्यक्ष करने का झंडा लहराओ और सदा खुश रहने का डांस करो। ये परफेक्ट शिव जयंती मनाना है। कभी खुश कभी उदास ये नहीं। जब उदास होते हो तो उस समय भी अपना एक फोटो निकालो, जब खुश हो जाते हो तब भी आपका एक फोटो निकालो, दोनों को साथ साथ रखो, फिर देखो अंतर क्या है, अच्छा कौन सा लग रहा है, तो खुशी का ही लगता है ना। तो इसीलिए खुश रहने का डांस करो, खुशी जैसा खुराक नहीं। कुछ भी हो जाए, कितना भी कोई किसी भी प्रकार के खुशी कम करने या खुशी गुम करने का प्रयत्न करे, लेकिन जब तक जीना है तब तक खुश रहना ही है। यह पक्का व्रत लिया है ना, तब होगा शिव जयंती परफेक्ट मनाना। तो क्या नहीं कर सकते हो तुम? क्यों बाबा का इतना तुम शक्तिशाली बच्चा हो, विल पावर्स है ना, तो जिनके पास विल पावर्स है वो क्या नहीं कर सकता? अगर आप मास्टर सर्वशक्तिमान नहीं कर सकते हो तो और कौन करेगा? कोई और पैदा होने वाला है या आप ही हो? माला के मन के तो आपको ही बनना है ना, औरों का इंतजार कर रहे हो क्या? और कोई आएंगे हैं? और वो बन जाएंगे, हैं? आपको पीछे हो-, हटना होगा, ऐसा तो नहीं ना। फर्स्ट डिवीजन में आना है ना कि सेकंड डिवीजन भी चलेगा। तो यो दृढ़ संकल्प अर्थात व्रत लो कि जब तक जीना है तब तक खुश रहना है, खुशी जैसा खुराक नहीं। और जो खुश रहेगा वो खुशी की मिठाई बांटते रहना। उस मिठाई से तो मुख मीठा होता है और इस मिठाई से तन मन धन सब कुछ मीठा हो जाता है। तो ऐसा खुशी चाहता हो ना, तो ये मिठाई जरूर बांटना। और गीत सदा कौन सा गाते हो? मीठा बाबा, प्यारा बाबा, मेरा बाबा, ये गीत गाते हो ना, इस गीत में बहुत शक्ति है, तो ये गीत ऑटोमेटिक बजता रहे। ऐसे नहीं तो बैटरी ख़त्म हो जाए तो गीत भी ख़त्म हो जाए, बैटरी स्लो हो जाता है कभी-कभी, ऐसा तुम्हारा जीवन में नहीं होना चाहिए। जब बैटरी स्लो होती है तो पता है गीत कैसे बजता है, मोटा-मोटा हो जाता है, सबको अनुभव है ना। फिर क्या होता है, मेरा है तो मेरा है तो बाबा, तो तो आ जाता है, मिक्स हो जाता है। सिर्फ मेरा बाबा नहीं कहेंगे तो मेरा है तो बाबा, तो ये अंतर हो गया ना, ये एक अक्षर स्लो हो गया, मिक्स हो गया, बैटरी स्लो हो जाता है तो आवाज़ स्लो हो जाता है और उसमें तो तो शब्द ऐड हो जाता है जो होना नहीं चाहिए। मेरा बाबा फलक से नहीं, मेरा है तो बाबा। तो शिवरात्रि मनाना अर्थात ये दृढ़ व्रत लेना, जो वीकनेस बाबा ने बता देते हैं, वीकनेस को अभी दूर कराना। ऐसे शिवरात्रि मनाई ना तो यह सोचकर पीछे जवाब देंगे। अच्छा, आप बहुत होशियार हो, अभी अभी सोच लिया, अभी अभी आप जवाब दिया, हाँ हमें ही करना, हमें ही बनना। डबल विदेशी हो इसीलिए डबल होशियार हो। अच्छा, डबल विदेशियों ने मधुबन में कौन सी विशेष सेवा की, क्या किया? ब्रह्मा बाबा को प्रत्यक्ष किया, स्टैम्प का फंक्शन मनाया, विशेष योग भी लगाया ना, पावरफुल योग लगाया तो विघ्न विनाशक हो गया ना। तो चाहे मधुबन निवासियों के योग ने, चाहे डबल विदेशियों के योग ने, चाहे चारों और ब्राह्मण बच्चों के योग ने कमाल की ना, क्योंकि चारों ओर सबका यो एक ही संकल्प था कि ब्रह्मा बाप को प्रत्यक्ष करना ही है। फिर कोई ने भागदौड़ की सेवा की, कोई ने मनसा सेवा की, कोई ने बाचा सेवा की, लेकिन जिन्होंने जो, जो भी योग युक्त होकर सेवा की, ऐसे सेवादारियों को सफलता की बहुत बहुत मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। कितनी खुशी हुई ना, क्योंकि ब्रह्मा बाप से सबका दिल की अति सूक्ष्म प्यार है। सभी ने ब्रह्मा बाप को देखा है या जानते हो? क्या कहेंगे, देखा है या जाना है? जो कहते हैं हमने देखा है वो हाथ उठाओ, जो कहते हैं हमने जाना है लेकिन अभी देखना है वो हाथ उठाओ। थोड़े लोगों ने उठाया। अच्छा, अनुभव किया है, ब्रह्मा हमारा बाप है, यह अनुभव किया है जो हमें सभी को होना चाहिए, क्योंकि अनुभव भी एक आंख है। ये ब्राह्मण जीवन में ही आपको ये अनुभव का आंख मिलता है। जैसे स्थूल आंखों ने देखा, देखा जाता है तो सबसे बड़ी आंख ये ब्राह्मण जीवन में अनुभव का आंख है। अनुभव की आंखों से तो देखा तो तो देखा तो भी देख देखेंगे, देखा हुआ कहेंगे ना। अगर अनुभव भी नहीं किया तो और अव्यक्त रूप से अव्यक्त स्थिति द्वारा देखा ही नहीं तो फिर अपना नाम दादियों को नोट कराना तो वो अनुभव करा देगी। यो नहीं तो रह नहीं जाना, क्योंकि दूसरे को स्टैंप द्वारा ब्रह्मा बाप का अनुभव करा रहे हो और खुद नहीं करो तो अच्छे नहीं है ना, तो लोग सुन करके क्या कहेंगे। इसीलिए जब ब्रह्मा बाप के चित्रों के सामने बैठते हो तो चित्रों से चैतन्यता का मिलन की अनुभव की अनुभूति नहीं होता है क्या? रोरिहान का रेस्पॉन्स नहीं मिलता है क्या? अवश्य मिलता है ना। तो बाप तुम्हारा बात सुनता है और बाप तुम्हारा बातों को उत्तर देते हैं। तो बाप है तभी तो सुनता है ना, और देता भी है उत्तर। फिर भी इस अनुभव से वंचित नहीं रह जाना, समझा? तो सभी ने जो सेवा की, विशेष भारतवासियों ने ज़्यादा सेवा का चांस लिया तो बाप दादा नाम नहीं लेते, लेकिन सभी अपने सेवा के रिटर्न में नाम सहित मुबारक स्वीकार करो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। डबल विदेशियों को भी सेवा का चांस मिल गया ना, अच्छा लगा ना, नाच रहे थे ना, अच्छा। चारों ओर के ब्राह्मण जन्म के दिव्य जन्म के अधिकारी आत्माओं को सदा बाप और आप साथ साथ रहने वाले समीप आत्माओं को, सदा डबल पूज्य स्वरूप के स्मृति में रहने वाले समर्थ आत्माओं को, सदा दृढ़ संकल्प व दृढ़ व्रत को निभाने वाले सफलता के अधिकारी आत्माओं को, सदा खुश रहने वाले और औरों को भी खुश करने वाले खुशनसीब बच्चों को त्रिदेव रचता बाप की और ब्रह्मा बाप की विशेष बर्थडे की मुबारक भी हो और याद प्यार भी हो। साथ साथ सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ आत्माओं को नमस्ते। ऐसे ही हम सब ब्राह्मण आत्माओं के बाप दादाओं को भी याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। आज का वरदान, अपनी श्रेष्ठ स्थिति द्वारा भटकती हुई आत्माओं को श्रेष्ठ ठिकाना देने वाले लाइट हाउस भव। जैसे स्थूल रोशनी स्थूल रोशनी पर परवाने सतो आते हैं, ऐसे आप चमकते हुए सितारा पर भटकती हुई आत्माएं फास्ट गति से आएंगे ना। इसके लिए अभ्यास करो। हर एक के मस्तक पर सदा चमकते हुए सितारा को देखने का प्रैक्टिस करो। शरीरों को देखते भी ना देखो, सदा नजर चमकते हुए सितारा तरफ जाना चाहिए। जब ऐसी रूहानी नजर नेचुरल हो जाएंगे तो आपका इस श्रेष्ठ स्थिति द्वारा भटकते हुई आत्माओं को यथार्थ ठिकाना मिल जाएंगे, वो तृप्त हो जाएंगे। आज का स्लोगन, सेवा के महत्व को जान, कोई कोई ना कोई सेवा में बिजी रहने वाले ही ऑलराउंड सेवादारी है। आज का समान है मैं लाइट हाउस आत्मा हूँ। अच्छा, ओम शांति। ओम शांति। आज टेंथ अप्रैल 23 हम सुन रहे हैं साकार HINDI MURLI आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, श्रेष्ठ बनने के लिए सदा श्रीमत पर चलते रहो। लक्ष्मी नारायण भी श्रीमत से इतना श्रेष्ठ बन रहे हैं, बनते रहेंगे, कल्प कल्प बनते रहेंगे। प्रश्न, भक्ति में गोमुख का यादगार क्यों बनाया है? उत्तर, क्योंकि संगम पर बाबा ने ज्ञान का कलश माताओं के ऊपर रखा है। तुम माताओं के मुख से ज्ञान अमृत निकालता है, जिससे सब पावन बन जाते हैं, इसलिए भक्ति में गौमुख का यादगार बना दिया है। तुम गौ माताओं हो ना, तुम ही सबकी मनोकामना पूर्ण करने वाली, इसलिए यादगार तुम्हारा बना हुआ है। आज का गीत, नयनहीन को राहो बताओ प्रभु। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना। भक्ति मार्ग वाले तो बाप को पुकारते हैं कि हम जो नयनहीन बुद्धिहीन बन गई हैं, माया रावण हमें बना दिया है, हमें राहो बताओ। हे प्रभु जी, याद करते हैं तो अपने बाप को कीर्तन भी बनाते हैं। उनको परमपिता परमात्मा कहा जाता है। सभी जीव की आत्माएं बाप को याद करती हैं, क्योंकि इस समय आकर के हमें तमो प्रधान से शतो प्रधान बनाते हैं, हमें मुक्ति का और ले जाता है। हम इस पतित दुनिया में बहुत दुखी है ना, दर दर हम धक्का खाते रहते हैं जहाँ भी जाते हैं। तो जहाँ भी जाते हैं उनके ऑक्यूपेशन का कुछ भी पता नहीं है। हम किसके पास जाते हैं? शिव के मंदिर में जाते हैं, परंतु उनका पता नहीं कि शिव कौन है वास्तव में, उनका कर्तव्य क्या है। जहाँ भी जाएंगे जाकर हमारा माता ही टेकना है। माया रावण हमें यही सिखाया है, जानते नहीं कि वो कौन है, क्यों हम माथा टेकते हैं, कब आए थे। लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाते हैं लेकिन जानते नहीं वो कब आए हैं, ये डिग्री उनको कैसे मिला, कैसे राज्य भाग्य लिया, कुछ भी पता नहीं। अंधश्रद्धा चलती ही आया है। दिलवारा मंदिर में जाते हैं, वहाँ आदिदेव बेटा है, परंतु जानते नहीं वास्तव में आदिदेव कौन है।
जगदम्बा के पास भी जाते हैं, परंतु वो कब आई, क्या किया, कुछ नहीं जानते। सिर्फ जाकर माता ही टेकते हैं। जहाँ भी जाएंगे माता ही टेकेंगे, और क्या करेंगे। प्रार्थना करते हैं, बच्चा दो, ये दो, वो दो, जानते कुछ भी नहीं। गौमुख पर जाते हैं ना, कितनी मेहनत करके सीढ़ी तो उतरते चढ़ते हैं, पता कुछ भी नहीं कि वह क्या रखा है। एक पत्थर का गौ का मुख बनाया है, कहते हैं गौ में, गौ के मुख से गंगा जल निकालता है, तो अब जानवर के मुख से अमृत थोड़ी ही निकालेगा। तो ये तो विवेक कहता है ना, कॉमन सेंस का बात है। तीर्थों पर जाते हैं, किसको भी ऑक्यूपेशन को कोई जानते नहीं कि ये कब आए हैं, आकर के क्या किया। तो हम क्यों पूछते हैं, क्यों पूजा करना चाहिए? बुद्धिहीन होने कारण पुकारते हैं, हे प्रभु, हे बाबा, क्योंकि वो सबका बाप है। हमारा अवचेतन मन में वो बात ठहरी हुई है। मनुष्य के तीन बाप कहे जाते हैं। एक है आत्माओं का बाप शिव परमपिता परमात्मा, दूसरे है शरीर सारे मनुष्य सृष्टि अथवा मनुष्य सृष्टि का रचयिता प्रजापिता ब्रह्मा अर्थात अलौकिक पिता, तीसरा फिर घर घर में शरीर का पिता अर्थात लौकिक बाप। भक्त भी एक भगवान को याद करते हैं कि नयनहीन को आकर राह दिखाओ। जो हम सदा ऐसे बने तो यह कलियुग तो है ही दुखधाम, सतयुग है सुखधाम, और जहाँ से हम आत्माएं पाठ बजाने आती है अर्थात परम धाम से, उनको शांति धाम भी कहा जाता है। आत्मा को यह शरीर रूपी बाजा अथवा यह कर्म इंद्रियो यहाँ से मिलता है, ये पांच तत्व से मिलता है। यह सत्य इस समय परमपिता परमात्मा ही हमें यह ज्ञान द्वारा समझाते हैं, जिससे आत्मा कर्म करती है। जो हमारा आँख मिलता है, हाथ मिलता है, ये शरीर मिलता है, पैदल से पैर मिलता है, इसके द्वारा हम चलते हैं, कर्म करते हैं, देखते हैं। तो आत्मा तो है ही अविनाशी, शरीर तो है विनाशी। आत्मा है पारलौकिक परमपिता परमात्मा की संतान, यह है मूल बात। शरीर है लौकिक बाप की प्रॉपर्टी अर्थात संतान, पांच तत्वों से बना हुआ है। आत्मा का बाप एक ही है, उनको याद करने से वर्षा मिलता है। तो बेहद की शांति और सुख का वर्षा कोई मनुष्य मात्रों से मिल नहीं सकता, चाहे कोई भी हो। ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी देवता कहा जाता। परमात्मा एक शिव ही है। शिव परमात्मा नमो, ब्रह्मा परमात्मा नमो कभी नहीं कहेंगे। तो यो, यो भी जो मंदिर आदि है उनके ऑक्यूपेशन को कोई जानते नहीं, जाते रहते हैं, जाते रहते हैं, भक्ति करते रहते हैं। तो ऊंचते ऊंच परमपिता परमात्मा शिव है। फिर रचना रचते हैं ब्रह्मा विष्णु शंकर की, तो ब्रह्मा द्वारा स्थापना, विष्णु द्वारा पालना और शंकर का द्वारा विनाश कराते हैं। शिव निराकार अलग है, शंकर आकारी देवता है, परमात्मा एक ही है। यह पहली अच्छी रीति समझना चाहिए, तब तो दूसरों का बुद्धि का ताला खुलना खुल सकेंगे, समझा सकेंगे, प्रदर्शनी कर सकेंगे।
पहले पहले तो बाप को जानना चाहिए। जो बाप स्वर्ग का रचता है, मनुष्य तो भक्ति में धक्का खाते ही रहते हैं, तो ढाई हजार साल धक्का खाते ही रहते हैं, आज दिन भी धक्का खा रहे हैं। लक्ष्मी नारायण तो है स्वर्ग का मालिक, वह तो सदैव सुख ही सुख है ना, तो सोने का महल होगा, क्या नहीं होगा। यहाँ देखो सभी दुखी ही दुखी है, घर घर में रोला पर गया है, यो दुनिया ही पतित है। सतयुग में भारत पवित्र गृहस्थ आश्रम था, जथा राजा रानी तथा प्रजा सब पावन थे। पतितों को पावन बनाने वाला एक ही परमपिता परमात्मा राधे कृष्ण सतयुग के प्रिंस प्रिंसेस हैं, जो स्वयंवर के बाद लक्ष्मी नारायण बनते हैं। ये अविनाशी ज्ञान बाबा हमको समझाते हैं। स्वर्ग को कहा जाता है शिवालय, और बाप सबको पावन बना रहे हैं ना। तो इन भारत माताओं द्वारा, तुम भारत माताएं हो, तुम्हारी बहुत त्याग तपस्या द्वारा ये भारत अविनाशी बनते हैं, जिन्हों पर ही ज्ञान का कलश रखा जाता है। तो तुम बहुत सौभाग्यशाली आत्मा हो। भारत में पवित्र राजा था, पवित्र राज्य थे, अभी है अपवित्र राज्य। गृहस्थ धर्म के बदले गृहस्थ अधर्म हो गया है। फिर बाप आकर पावन बनाते हैं, हमें दिशा दिखाते हैं। तुम आत्माओं से बाबा बात करते हैं कि मैं, मैं परमपिता परमात्मा आया हूँ, अभी तुम्हें आत्मा को लेसन देता हूँ। आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला लगे जब बीच में आया सदगुरु दलाल। तुम बहुत समय के बिछड़े हुए हो ना, तुम मीठे मीठे सिखिलदे बच्चे हो। अब बिल्कुल रोगी पतित करी तुल्य तुम बन गए हो। इसीलिए मैं दया का सागर तुम्हारे ऊपर बहुत दया करता हूँ, तो तुम भी तुम्हारे ऊपर दया करो। फिर तुमको अगर मेरे जैसा बनना है तो पुरुषार्थ करो, और कोई ऑप्शन नहीं। यह भारत माता भक्ति, भारत माता तुमा, तुम्हारा नाम जो भक्ति थे, भक्ति माता थे, अब तुम शक्ति माता बन गए हो, शक्ति अवतार बन गए हो। ये शिव बाबा को अपना बाप तुम मानते हो, उनसे योग लगाने से तुम्हें शक्ति मिल जाता है, तुम्हें गुण मिल जाता है, जिससे तुम्हारी पांच विकार पर विजय प्राप्त हो जाता है। तुम विजय प्राप्त करके जगतजीत बन जाते हो। यह हार जीत का खेल बच्चे, तो ढाई हजार साल तुम्हारा हार होता है, ढाई हजार साल तुम्हारा जीत होता है। ये वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्राफी समझने से तुम चक्रवर्ती राजा रानी बन जाएंगे। तो बाप ही स्वर्ग के लिए पवित्रता सुख शांति का वर्षा देते हैं। यह राज्य है ना, हर जोगी राज्य कभी सिखा ना सके। अभी तुम बच्चों को श्रीमत मिलती है ना, तुम कितना लाकी आत्मा हो जिससे तुम श्रेष्ठ बन रहे हो। रावण के मत से तुम भ्रष्ट बने हो। भारत अब रावण के मत पर चलने से इतना दुखी कंगाल बन गया, बात मत पूछो। जगदम्बा सबकी मनोकामना पूर्ण करने वाली थी, तो वो भी माता थी ना। जगदम्बा ने श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बनाया था। इस समय त्याग तपस्या कर रही है, अभी इस समय ज्ञान ज्ञानेश्वरी है, तो सतयुग में होंगे राजराजेश्वरी, इसीलिए उनकी इतना महिमा गाई जाती है।
तो गली गली में उनका मंदिर बना करके पूजा करते हैं। पवित्रता के बगैर तुम पवित्र दुनिया का मालिक बन ही नहीं सकते हो। अब श्रीमत मिलती है तो उन पर चलना ही चाहिए। ये तुम्हारा बहुत बड़ा शक्ति है। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई। मनुष्य तो मैक्सिमम चौरासी जन्म लेते हैं, मिनिमम एक जन्म लेते हैं। तुम शक्तियाँ हो ना, तुम घर घर में कमाल करने वाली हो। शिव बाबा से योग लगाने से तुमको शक्ति मिलेगी, नहीं तो कभी स्वर्ग के मालिक बन ही नहीं सकेंगे। पारलौकिक बाप से एक और जन्म का वर्षा तुम्हें मिलता है सत्ययुग में, त्रेता युग में, दोनों मिला करके। तो, तो यह है संगम पर, ये संगम पर तुम्हें आसानी से ज्ञान मिलता है, तो ये प्रारब्ध तुम्हारा बन जाता है एक और जन्म के लिए। इसीलिए तुम्हें ये कभी गफलत नहीं करना चाहिए, पुरुषार्थ में करना ही चाहिए। बच्चों को भी कल्याण करना है तो फिर स्वर्ग के मालिक तुम बन जाएंगे। ये अभी खुला छुट्टी है, अभी लॉटरी मिल रहा है, ये राज्यों की पाठशाला है ना। भगवान बच्चों, बच्चे मैं तुमको राजयोग सिखाता हूँ जिससे तुम राजाओं का राजा स्वर्ग के मालिक बनेंगे। सिर्फ बाप को याद करो तो अंतोमति सौगति हो जाएंगे, बाप सुखधाम में तुम्हें भेज देंगे। बाप कहते हैं बच्चे मैं ही आकर सबको शांतिधाम सुखधाम में ले जाता हूँ। सतयुग त्रेता में यो भक्ति आदि होती ही नहीं, वहाँ तो एक जन्म अतः सुख है। अब बाप कहते तो इस रावण पर जीत पहनो बच्चे, विकार के लिए शादी करना अपनी बर्बादी करना समान है। परमपिता परमात्मा ने ऑर्डिनेंस निकाला क्या, तो पवित्र बनो और जगत का मालिक बनेंगे ऑटोमेटिक। ये तुम्हारा लिए लॉटरी है। इस दुखधाम से शांतिधाम सुखधाम में चलना चाहते हो तो ये बात आकर के समझो, ये दिल में समाओ। तुम जानते हो ना, सिवाय बाप के कोई भी मनुष्य को भगवान कहना रॉन्ग है। जो इतना साल तुम मानते आए हो, अभी तुम्हारा नया बिलीफ सिस्टम हो गया। भगवान तो है ही एक। अभी तुम बच्चे शिव परमात्मा की, ब्रह्मा विष्णु शंकर की, लक्ष्मी नारायण आदि की सबकी बायोग्राफी जान गए हो। अब तुम श्रीमत से ऐसे लक्ष्मी नारायण समान श्रेष्ठ बन सकते हो, उनके परिवार में जा सकते हो, इसका दुनिया में जा सकते हो। तो पवित्र तो जरूर बनना चाहिए ना। अब तुम्हें बहुत बड़ा शक्ति मिलता है, इम्प्रेशन मिलता है। परमपिता परमात्मा की श्रीमत पर एक बाप को याद करते रहेंगे और पवित्र बनेंगे तो एक और जन्म का राज्य भाग्य जरूर मिलेगा। कितना सहज बात है ना, जो तुम्हें सपनों में भी नहीं सोचा था। ये समझने से तुम तो भक्ति के धक्के से, रोने पीटने से एक और जन्म तुम ऑटोमेटिक छूट जाएंगे। तो समझाना है सतयुग की स्थापना कैसे होती है, फिर यह चक्र कैसे फिरता है। सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्राफी को समझना चाहिए, आकर के समझो। तो ये तो मनुष्य ही समझेंगे ना, जानवर के लिए तो ये नॉलेज नहीं है। एक बाप की श्रीमत पर चलना है, सर्व पर दया तो एक बाप ही करते हैं ना। तो ये सर्व पर दया करने वाले बाबा, वो ज्ञान का सागर, सुख का सागर, दया का सागर। बाकी इन माताओं को ज्ञान का कलश देते हैं जिससे तो ये सबको पावन बना सकती है।
बाकी पानी की गंगा कभी पानी की गंगा कभी पावन नहीं बना सकते हैं। तुम ढाई हजार साल तुम ये डुबकी लगाते आए हो। ये गौ माताएं हैं ना, जिन्हों को ज्ञान का कलश मिलता है। इस समय तुम लाखी अष्टात्मा हो, यह तो पराई है, पर करके देवता बनना है। ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये वर्ण ही है। ये वर्ण तो घूमते रहते हैं। तो ऐसे यह चौरासी जन्म का चक्र फिरता रहता है। तो इस चक्र को जानने से तुम ऑटोमेटिक चक्रवर्ती राजा रानी बन सकते हो। अच्छा, बाप दादा और मीठे मीठे जगदम्बा माँ का सिखिलदे बच्चों प्रति याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए सार एक नंबर, पवित्रता के बल से श्रीमत पर चल भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करनी है। सबको एक बाप का ऑर्डिनेंस सुनाना है कि पवित्र बनो और पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे। नंबर दो, हर एक को तीन बाप का परिचय दे दुखधाम से शांतिधाम और सुखधाम में चलने की राह दिखाना है, भटकने से छुड़ाना है। आज का वरदान, मर्यादा पुरुषोत्तम बन सदा उड़ती कला में उड़ने वाले नंबर वन विजयी भव। इसका अर्थ है नंबर वन की निशानी है हर बात में विन करने वाले, किसी भी बात में हार ना हो, सदा विजयी। यदि चलते चलते कभी हार होती है तो उसका कारण है मर्यादाओं में नीचे ऊपर हो जाता है। लेकिन यह संगम युग है, मर्यादा पुरुषोत्तम बनने का युग है। पुरुष नहीं, नारी नहीं, लेकिन पुरुषोत्तम आत्मा को पुरुष कहा जाता है ना, तो ये आत्मा तो उत्तम बन जाए। तो इसी स्मृति में सदा रहो तो उड़ती कला में जाते रहेंगे, तुम्हारा कोई नीचे नहीं आना होगा। तो नीचे कोई कर नहीं सकेंगे, माया का इतना ताकत नहीं रहेगा। उड़ती कला वाला सेकंड में सर्व समस्याओं को पार कर लेगा। आज का स्लोगन, एक बाप के श्रेष्ठ संग में रहो तो दूसरा कोई संग प्रभाव नहीं डाल सकता। आज के मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य को हम जरूर सुनेंगे। आज बाबा कहे, हम मनुष्य आत्माओं को पहले पहले कौन सी मुख्य पॉइंट बुद्धि में रखनी चाहिए, जिस पर खूब अटेंशन रखना चाहिए, क्योंकि भगवान आकर के हमें बहुत बहुत हमें अज्ञान से ज्ञानवान बनाते हैं। पहले पहले तो अपने को यह पक्का निश्चय रखना है कि हमको पढ़ाने वाला कौन है, पिता परमात्मा है ना। दूसरी पॉइंट है तो हम सभी मनुष्य आत्माएं हैं और परमात्मा हमारा पिता है। हम आत्मा बच्चे और परमात्मा बाप, दोनों अलग अलग, दोनों एक नहीं। आत्मा परमात्मा एक कभी नहीं होता। तीसरी पॉइंट, ईश्वर बेअंत भी नहीं, ईश्वर सर्वव्यापी भी नहीं। तो यो सही नॉलेज बुद्धि में रखनी चाहिए। इसीलिए अपनी नॉलेज और से न्यारी है। दुनिया में जो जिसको अज्ञानता में भरपूर है वो कहते हम नॉलेजफुल, वास्तव में नॉलेज इसको नहीं कहते हैं। भले दुनिया में मनुष्य समझते हैं हमको परमात्मा का हमारा पास ज्ञान है, अब उनसे पूछो आप में कौन सा ज्ञान है, तो कहेंगे ईश्वर सर्वव्यापी। और परमात्मा ने कहता है मेरा ज्ञान मेरे द्वारा ही मिलता है जब मैं दुनिया में आता हूँ, ब्रह्मा तन में आता हूँ। जैसे बैरिस्टर द्वारा बैरिस्टर बैरिस्टरी मिलता है, डॉक्टर द्वारा डॉक्टरी सीखी जाती है। भल वह बैरिस्टर भी अनेक होते हैं, एक बैरिस्टर से ना पड़ा तो दूसरा पर आएंगे, एक डॉक्टर से ना पड़ा तो दूसरा डॉक्टर पर आएंगे, मगर यो ईश्वरीय नॉलेज सिवाय एक परमपिता परमात्मा तो कोई मनुष्य आत्मा, चाहे कोई साधु संत महात्मा हो, वो भी नहीं पढ़ा सकेंगे, कोई लॉ नहीं है। तो हम कैसे समझे कि इन्हों में कोई परमात्मा का ज्ञान है? हो ही नहीं सकता। और चौथा पॉइंट, परमात्मा योगे योगे नहीं बल्कि परमात्मा कल्प कल्प एक ही बार इस संगम पर, जबकि कलयुग का अंत सतयुग का आदि इस समय होता है, परमात्मा ब्रह्मा तन में आता है और अनेक अधर्मों का विनाश करा करके एक आदि सनातन धर्म की स्थापना कराते हैं। अब लोग कैसे कहते हैं परमात्मा युगे युगे आता है, और ऐसे भी कहते हैं गीता का भगवान श्री कृष्ण वो द्वापर में आया हुआ है। अब इन सभी बातों को सिद्ध करना है, गीता का भगवान श्री कृष्ण नहीं शिव परमात्मा है, और वो भी द्वापर में नहीं बल्कि संगम पर आता है, जबकि कलयुग का अंत सत्ययुग का शुरू होता है। पांचवी पॉइंट, गुरु बिगर घोर अंधियारा कैसे हुआ है, वो गुरु कौन है? मनुष्य सृष्टि उल्टा झार कैसे है, और हमको अपने पांच विकारों पर जीत कैसे पहनती है। आठवीं पॉइंट, हम वही पांडव युद्ध है जिसके साथ साक्षात परमात्मा है, उसी तरफ ही जीत है, और जिस तरफ कौरव है तो वो तो वो तो विपरीत शक्ति है, उसका पराजय होता ही है। और सातवीं पॉइंट, परमात्मा खुद सर्वशक्तिमान है, तो जिन्होंने परमात्मा का पूरा साथ लिया है उन्हों को ही परमात्मा द्वारा लाइट माइट दोनों ताज मिलता है। अब ये सभी बातें बुद्धि में रखना है और इसको ही ज्ञान कहा जाता। नंबर दो, बदनसीबी और खुशनसीबी। अब ये दो शब्दों का मादार किस पर चलता है?
ये तो हम जानते हैं ना कि हम कि खुशनसीबी बनाने वाला परमात्मा और बदनसीब बनाने वाला तो खुद मनुष्य खुद ही खुद है। जब मनुष्य सर्वदा सुखी है तो उन्हों की अच्छी किस्मत कहते हैं, और जब मनुष्य अपने को दुखी समझते हैं, महसूस करते हैं, तो अपने को बदनसीब समझते हैं। तो हम ऐसे नहीं कहेंगे कि बदनसीबी व खुशनसीबी कोई परमात्मा द्वारा ही मिलता है, नहीं, यो समझना बड़ी मूर्खता होगा। परमात्मा तो हमें खुशनसीब बनाते हैं, परंतु तकदीर को बिगाड़ना व बनाना ये सब कर्मों के ऊपर ही मादार है। हम सब कर्मों के ऊपर ही तो बदनसीबी बनते हैं, खुशनसीबी बनते हैं, तो ये सब मनुष्यों के संस्कार के ऊपर ही है। फिर जैसे पाप और पुण्य का संस्कार भरता है वैसे तकदीर भी बनती है, परंतु मनुष्य इस राज को न जानने के कारण परमात्मा के ऊपर दोष रखते हैं। अब देखो मनुष्य अपने को सुखी रखने के लिए माया के कितने तरीका निकालते हैं, कितना कंपटीशन में जाता है, फिर उस माया से ही कोई अपने को सुखी समझते हैं और कोई फिर उसी ही माया का संन्यास कर माया को छोड़ने से अपने को सुखी समझते हैं। तो मतलब तो कोई प्रकार के प्रयत्न करते हैं मनुष्य, कंपटीशन करते हैं, परंतु इतने तरीके करते भी रिजल्ट दुख की तरफ ही जा रहा है, हम जीरो ही होते गए। तो जब सृष्टि पर भारी दुख होता है तब उसी समय स्वयं परमात्मा आकर गुप्त रूप में अपने ईश्वरीय योग पावर से दैवी सृष्टि का स्थापना कराए, सभी मनुष्य आत्माओं को तो सुख किस्मत बनाते हैं। तो यह है मूल बात। हम सब सुखी बन जाता है, हम सब परमधाम चले जाते हैं, फिर आता है हम सुखधाम। अच्छा, ओम शांति। ओम शांति। 11 अप्रैल 23 हम सुन रहे हैं साकार HINDI MURLI आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, जीते जी मर जीवा बनो, हम अशरीरी आत्मा है। यही पाठ, पहला पाठ अच्छी तरह से रोज पक्का करते रहो, इसमें तुम्हारा बहुत बहुत कल्याण होगा। प्रश्न, संपूर्ण सरेंडर किसको कहा जाएगा? उत्तर, जो संपूर्ण सरेंडर हैं वो देही अभिमानी जरूर होंगे। यो देह भी हमारी नहीं, अभी हम नंगे बनते हैं, अर्थात तन मन धन जो कुछ है वो बाबा को अर्पण करते हैं।
सब मेरा मेरा समाप्त कर पूरे ट्रस्टी होकर रहना ही संपूर्ण सरेंडर होना है। बाबा कहते बच्चे मेरा बनकर सबसे ममत्व मिटा दो, ये सबसे कठिन कर्म इस समय तुम्हें करना होगा। धंधाधरी बल करो, संभालो, माँ बाप की पालना का कर्जा उतारो, परंतु बाप की श्रीमत पर ट्रस्टी होकर इस ब्राह्मण जीवन को चलाते रहो। आज का गीत दर पे आए हैं कसम लेके, कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, जरूर गीत में रहस्य भरा हुआ होगा जो बाप बेट इनका अर्थ बच्चों को समझाते हैं। इसको कहा जाता है जीते जी मरकर बाप का बनना। कोई बन सकते हैं, कोई तो बाप को छोड़ के चले भी जाते हैं। बाप का बनने के बाद फिर टीचर व गुरु करते हैं। ऐसे भी नहीं सभी लौकिक गुरु करते हैं, मेजोरिटी गुरुकरण अवश्य करते हैं। क्रिश्चियन लोग भी देखो, जब भी बच्चा पैदा होता है तो क्रिश्चियनाइज करते हैं, गुरु की गोद में जाकर दे देते हैं। फिर पादरी हो या कोई भी हो, पादरी तो क्राइस्ट नहीं हुआ ना, कहेंगे उनके नाम पर हम क्रिश्चियन बनते हैं। अभी तुम बच्चे जानते हो, इस समय तुम शूद्रों से ब्राह्मण बने हो, पहले पहले तो हम बाप के बनते हैं। यह है बाप का स्पिरिचुअल नॉलेज का पहला पार्ट, बाप का बनना ही होगा। यह बुद्धि में रहना चाहिए ना। जो भी मेरी मेरी वस्तु है, जो भी मेरा कहने से आता है, मेरा शरीर, मेरा धन, मेरा दौलत, संबंधी आदि जो कुछ है, तो भूलना है, भूलते जाओ। मरने के बाद सब कुछ ऑटोमेटिक भूल जाना होता है ना। कितनी बड़ी मंजिल होता है तुम्हें जीते रहते हुए बाबा को आज्ञा तुम्हें पालना है, सब कुछ तुम्हें भूलना है। हम अशरीरी आत्मा है, यह पक्का करना है। यह प्रैक्टिस कोई मासी का घर नहीं। ऐसे नहीं कि तुम शरीर छोड़ और मर पड़ते हो, नहीं। आत्मा कंप्लीट प्योर थोड़ी ही बनी है, अभी तो संपूर्ण कोई नहीं बना। भल बाप का बने हो, परंतु बाबा कहते बच्चे तुम्हारी आत्मा अपवित्र है, आत्मा के पंखा टूटे हुए हैं, माया रावण तुम्हारा पंखा टूटा दिया है। अभी तुम्हें उड़ना उड़ना उड़ नहीं पाते हो, अभी आत्मा उड़ नहीं सकते हैं ना। तमोप्रधान होने कारण एक भी आत्मा वापिस जा नहीं सकती। माया ने एकदम पंखा तोड़ दिए हैं। ये कितना बड़ा तुम्हारा दुख का कारण है। बाबा ने समझाया, बच्चे आत्मा है फ्लाइंग स्क्वाड, सबसे तीखी जाती है, उनसे तीखी कोई चीज दुनिया में होता ही नहीं। आत्मा में कोई आत्मा से कोई जल्दी पहुंच नहीं सकता, चाहे साइंस का कितना भी साधन क्यों ना बने। पिछाड़ी में देखोगे मच्छरों सदृश सब आत्मा भागती रहेंगी, बाबा सामने सामने, पीछे पीछे आत्मा जाती रहेंगी। कहाँ जाएंगी? बहुत दूर, दूर से भी दूर, सूर्य चांद से भी पार, वहाँ से फिर लौटना नहीं है। यहाँ दुनिया का देखो, उन्हों के रॉकेट आदि जो भी बनाते हैं वो तो एक सीमा पर जाते हैं, फिर धरती पर चले आते हैं, लौट आते हैं। सूर्य चंद्र तो पहुंच नहीं सकते क्योंकि उनका फ्यूल टैंकी इतना बड़ा नहीं कर पाते। तुमको तो उनसे बहुत दूर जाना है। सूक्ष्म वतन से भी ऊपर मूल वतन में जाना होता है, जो तुम आत्मा सेकंड में संकल्प करते ही तुम पहुंच सकते हो, झट तुम चले जाते हो। आत्मा को पंखा मिल जाते हैं ना। हिसाब किताब चुकता कर आत्मा पवित्र बन जाती है। इस कयामत के समय की महिमा बहुत लिखी हुई है, भिन्न भिन्न धर्मों में भिन्न भिन्न मत लिखी हुई है। सब आत्माओं को हिसाब किताब चुक्त कर जाना होगा। तो मूल बात सभी ने एक ही बात कहा, हिसाब किताब चुक्त तो करना होगा। अभी तो सब आत्माएं मैली पाप आत्माएं हो गए ना, यहाँ ही पुनर्जन्म लेती रहती है। सतयुग तो कोई जा नहीं पाती है, परमधाम तक तो जा नहीं पाती है। तुम जानते हो बच्चे, यह बेहद का ड्रामा है, ये एक, एक ड्यूरेशन तक चलता रहेगा। सब एक्टर्स को पार्ट बजाने परमधाम से इस दुनिया में जरूर आना होगा, चाहे कोई सतयुग में आए चाहे कोई कलयुग में आए, सबकी आत्मा स्टेज पर आनी ही है। जब विनाश का समय होता है तो सब आत्मा आ जाता है परमधाम छोड़ के। वहाँ रह करके क्या करेंगे, क्योंकि पार्ट ही इसका दुनिया पर, लेकिन परमधाम बैठ करके क्या करेंगे, ये भी लॉ नहीं है। एक्टर्स बिगर पार्ट बजाने घर थोड़ी ही बैठ सकेंगे, नाटक में जरूर आना पड़ेगा। कोई मैक्सिमम टाइम के लिए आते हैं, कोई मिनिमम टाइम के लिए आते हैं। वहाँ से जब सब चले जाते हैं तब फिर बाप सबको ले जाते हैं। यह है मूल बात बाबा समझाते हैं इस समय। यह है तुम्हारी चौरासी जन्म का उत्थान और पतन का हिस्ट्री। बाप कहते बच्चे, मैं भल यहाँ हूँ तो भी आत्माएं आती रहती हैं, परमधाम खाली होगी, एक समय ये दुनिया भी खाली होगा। बुद्धि वृद्धि को पाती रहती है ना, ये भी नंबर बार। फिर तुम जाएंगे वो भी नंबर बार। सारा तो सारा तुम्हारी अवस्था पर आधार है। जो जितना अवस्था जमाया उतना ही इस इतना स्टेज प्राप्त होगा। इसीलिए मर्जीबा बनना है। बार बार बाबा समझाते हैं, जीते जी तुम मर्जीबा बनो।
हम आत्मा है, यह निश्चय रखना मेहनत है ना, ये कोई मासी का घर थोड़ी ही है। बच्चे घड़ी घड़ी देह अभिमान में आकर भूल जाते हैं। देही अभिमानी तब होंगे जब कंप्लीट सरेंडर होंगे। ये भी राज बाबा ने समझाते हैं। सभी तो मुख से कहते हैं लेकिन दिल से कहो नहीं पाते। बाबा ये सब आपका है, मेरा कुछ भी नहीं, मैं भी आपका हूँ। ये शरीर भी, तन मन धन सब आपका ही है। यो जैसे, यो देह जैसे कि हमारी है ही नहीं, आप इसको चलाओ, इसको भी मैं छोड़ देता हूँ आपका दरबार में। बाबा मैं आपका हो गया, कंप्लीट आपका हो गया। बाबा कहते मेरा बन और सबसे ममत्व मिटा दो, थोड़ा भी जो कुछ बचा हुआ है वो भी छोड़ते जाओ, निकालते जाओ। बाकी ऐसे नहीं कि यहाँ यहाँ आकर मधुबन में बैठ जाना। मधुबन में तो छोटा सा परिसर है, तुम्हारा गांव को भी तुम्हें उद्धार करना चाहिए, तो लोगों को भी संदेश पहुंचाना चाहिए। तुमको अपना धंधाधरी भी करना चाहिए, घर भी संभालना चाहिए, बच्चों को भी पालना चाहिए। बच्चा को कर्ज उतारना है ना, माता पिता की सेवा कर उनका उजूरा, उनका उजूरा उतार देना है। बच्चे, बच्चे पर माँ की पालना का कर्ज चढ़ता है ना, तो अब यो बाप तुम्हारी पालना कर रहे हैं तो तुमसे पहले ही सरेंडर कराते हैं बाबा। ये बाबा का फर्स्ट लॉ है, ये फर्स्ट लॉ को तुम्हें समझना चाहिए, ऑर्डिनेंस को समझना चाहिए। सब कुछ दे दो, कुछ भी अपना पास नहीं रखो, उनसे फिर तुम्हारी पालना भी होती है। ये शिव बाबा का भंडारा है, देखो वर्षों से चलते आए हैं ना, आज दिन तक भी ये भंडारा काम करते हैं। माता पिता तुम बच्चों की पालना कर रही हैं, तुमको संभालते हैं, तुम्हारा पालना देती हैं। शुरू में जो भी आए थे ना, सभी ने झट सरेंडर कर दिया, अपने पास कुछ भी नहीं रखा। ये यज्ञों का हिस्ट्री है। सरेंडर किया, फिर इस धन से बिगड़ छुट्टी पैसा आदि किसी को दे ना सके। ये भी गॉड्स लॉ है। जैसे शास्त्र में हरिश्चंद्र की कहानी है, परंतु यथार्थ तो कुछ है नहीं, यथार्थ तो इस समय का बात है। ये रूहानी यज्ञ में जो नियम बाबा ने बनाया है, यह है यथार्थ यज्ञ। भारत बिल्कुल पवित्र था, भारतवासियों जैसे पवित्र सुखी कोई होता नहीं। भारत सबसे बड़ा तीर्थ भी है। सारा तीर्थ बार बार, आबो तीर्थ एक बार। बाबा बार बार हमें अनुप्रेरणा देते हैं, जहाँ पतित पावन बाप आकर सारी सृष्टि को, तत्व को भी पवित्र बनाते हैं। अभी यह तत्व आदि सब दुश्मन है ना, अर्थक्वेक होगी, तूफान लगेंगी, क्योंकि तमो प्रधान है तो अपना फोर्स तो दिखाएंगे। नेचुरल कैलामिटीज आएंगी, बहुत दुख होंगी, तो इस समय सब दुख की चीज है।
सब दुख देने वाले। सतयुग में सब चीज होगा सुख देने वाले। वहाँ ये तूफान व गर्म हवाएं आदि कुछ नहीं होगा। सतयुग को कहा जाता है बाहरी मौसम, जैसे चिर बसंत कहते हैं। कोई बच्चे बाबा से आकर पूछते हैं, बाबा अवस्था को कैसे जमाए, कोई तूफान ना लगे, ऐसा कोई विधि है? उन्हों को तो रास्ता बाबा बतला ही रहते हैं। पहले से आज दिन तक एक ही बात कहते हैं, तो सबको भूल करके एक बाप को याद करो। तूफान तो लगेंगे ही, क्यों? ये माया का चेकिंग तुम्हारा ऊपर है। बॉक्सिंग में ऐसा कब देखा जो एक ही थप्पड़ खाता रहे, तो वो भी मारे पाँच, वो भी मारे पाँच, जरूर दोनों में हिम्मत होगी ना। एक एक थोड़ी ही खाएंगे थप्पड़, एक वो लगाएंगे तो दस थप्पड़ दूसरे भी लगाते रहेंगे। तो यह भी माया का सत्य हमारा बॉक्सिंग है ना। बाप को याद करते रहेंगे तो माया भागती जाएगी, माया टिकेंगे नहीं। परंतु फौज से तो नहीं होगा, माया से कुश्ती तुम्हें लड़ना चाहिए। अंतिम समय जीत तुम्हारा होगा, माया का हार होगा। ऐसे मत समझो बच्चे, माया थप्पड़ नहीं मारेगी, माया मारेगी, माया बहुत जोर चोट लगाएंगे। भल कोई भी हो, बड़ी बॉक्सिंग है, ये तुम्हें मानना ही होगा। बहुत डर जाता है और ये ज्ञान छोड़ करके, यज्ञ छोड़ के भाग भी जाते हैं, तो माया एकदम नाक से दम कर देती है। युद्धस्थल है ना, युद्धस्थल में कोई किसका साहस ना हो, उसको तो पहले युद्ध करने से पहले उसको मरना होगा। बुद्धि युग लगाने में माया बहुत विघ्न डालती है। माया अटैक तुम्हें बुद्धि में ही करेगा। मेहनत सारी योग में ही है ना। भल बाबा कहते हैं, ज्ञानी तो आत्मा मुझे बहुत प्रिय है, परंतु ऐसा नहीं सिर्फ ज्ञान देने वाले मुझे प्रिय है, पहले योग पूरा चाहिए। बाबा कहते हैं दोनों को बैलेंस रखना चाहिए। बाबा को याद करना है, माया के विघ्नों से डरो नहीं। विश्व का मालिक बनते हो ना। सोलह हजार एक सौ आठ की माला का बहुत बहुत महिमा है, बहुत बड़ी है। अंत में जाकर के पूरी होगी। अभी तो अभी तो ये संख्या तक कोई पहुंचे नहीं। त्रेता अंत तक इतने प्रिंस प्रिंसेस बनते हैं, बात मत पूछो। कुछ तो निशानी है ना, आठ के भी निशानी है, एक सौ आठ के भी निशानी है। यह बिल्कुल राइट बात है। त्रेता अंत तक इतने सोलह हजार एक सौ आठ प्रिंस प्रिंसेस होते हैं। शुरू में तो नहीं होंगे ना, पहले थोड़े होंगे, फिर वृद्धि को पाते जाते हैं। वो सब बनते हैं, यहाँ है, यहाँ ही बनेगा, यहाँ ही इसको चोट लगेगा, यहाँ ही इसको संभाल करके आगे जाना होगा। तो चांस अभी बहुत है, आगे के लिए और बहुत तुम्हें परीक्षा देना होगा, परंतु मेहनत तुम्हें बहुत करनी चाहिए। गीत में भी कहते हैं ना, तो कब नहीं छोड़ेंगे बाबा, मर जाएंगे।
मारो पीटो कुछ भी करो, तुम्हारा दौर छोड़ के नहीं जाएंगे। बाबा फिर कहते यह सब तुम बच्चों के लिए ही है। देखो बाबा कितना निरहंकार है। बच्चे कहते हैं हमारी सब कुछ आपका ही है, कहते हैं ना यह सब कुछ भगवान ने दिया है। दुनिया में आज दिन भी ये बात चलता आता है, सब भगवान का दान है। और बाबा कहते हैं ये सब खत्म हो जाएंगे आंखों का सामने, विनाश तो होना ही है ना। तुम्हारे पास क्या है, ये शरीर भी खत्म हो जाएंगे, क्या करोगे? तो ये जो बाबा सुनाते हैं ये कर्म करके देखो तुम्हारा भलाई होगा। अब मैं फिर तुमको बदली कर देता हूँ, ये एक्सचेंज हो रहा है। तो ये तो ये लेवल का जो बाबा बात करते हैं, तो ये लेवल का बात को अभी समझना होगा। फिर एक्सचेंज करते हो ना, एक्सचेंज कर लो। तो बाप कहते बच्चे अशरीरी बनो, हमको याद करो, अभी सरेंडर करो जो कुछ भी तुम्हारा पास है। जैसे कि जनक का नाम है ना, राजा होते हुए भी वो सरेंडर हो गए। बाल बच्चे हैं, जॉइंट प्रॉपर्टी है, तो अलग कैसे हो? आजकल दुनिया में तो बड़ा बड़ा आदमी तो ऐसे कहते हैं, साहूकार लोग प्रॉपर्टी निकाले कैसे जो सरेंडर हो। तो ये तो एक वजूहात सामने खड़ा करते हैं। बाबा है ही गरीब निवाज, सबसे गरीब माताएं हैं, उनसे भी जास्ती कन्याएं गरीब है ना। तो ये बात अच्छी तरह हो समझ लो, कन्या को कभी वर्षे का नशा नहीं होगा। बच्चे को बाप की जागीर का नशा रहता है, तो वो सब छोड़ फिर वैकुंठ का वर्षा लेना पड़े। दान हमेशा गरीब को ही दिया जाता है। भारत है सबसे गरीब है ना, अमेरिका बहुत साहूकार है, उनको वर्षा देते हैं क्या? भारत सबसे साहूकार था और कोई धर्म नहीं था, सिर्फ भारतवासी ही थे, एक भाषा थी, गॉड इज वन है ना। मैं one sovereignty, one religion, one language स्थापन करता हूँ, वन ऑलमाइटी गवर्नमेंट स्थापन करते हैं, तो वन से फिर टू थ्री होगी। अभी कितने धर्म हो गया, फिर जरूर वन धर्म आना चाहिए ना। इसलिए तो कॉन्फ्रेंस करते हो, कितना मीटिंग करते हो, पाँच हजार वर्षों की तो बात है। मनुष्य समझते हैं फलाना मरा स्वर्गवासी हुआ, ये तो गपुरा लगाते हैं। तुम अब जानते हो बाबा के पास जाना है, तो ये दुनिया का बात हमें नहीं सुनना है। फिर यहाँ आकर के हम राज्य करेंगे, ये दुनिया स्वर्ग दुनिया होगा। ये ज्ञान बुद्धि में रखना चाहिए जो कोई को भी हम समझा सके। पहले धारण करो फिर किसी को समझाओ। तो कच्चे को तो माया कच्चा खा जाएगी। बाबा के पास समाचार आता है, बाबा फलाना ने एक तो फलाना ने एक ही ऐसा तीर मारा जो बस मैं बाबा का बन गया। तो ये भी अनुभव बाबा का पास आता है। शास्त्रों में लिखा हुआ है ना कि कुमारिया शिखंडी द्वारा बाण मरवाए, अर्थात भीष्म पितामह जैसा महारथी कोपकात हो गए।
तो इसको ज्ञान बान कहा जाता है, हिंसक बान थोड़ी ही है, सिर्फ बाप की याद दिलानी है, बाकी कोई स्थूल बान की कोई बात नहीं। जानते हैं नरक के मालिक कैसे बने हैं। गॉड गॉड तो रचयिता है ही नई दुनिया का, ये बात अभी तुम्हें मालूम पड़ा है। ऐसे नहीं कि वो पुरानी दुनिया स्थापन करते हैं, बाप पुरानी दुनिया थोड़ी ही बनाएंगे। तो ऐसे ऐसे ख्याल चलने चाहिए जिसको बाबा बार बार कहते हैं बच्चे विचार सागर मंथन करो, ये ब्राह्मणों का ही काम है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, माया के विघ्नों से डरना नहीं है, बाप की याद से सब विघ्नों को हटा देना है। नंबर दो, बुद्धि से सब कुछ सरेंडर कर अशरीरी बन बाप को याद करना है। ज्ञानी तो आत्मा के साथ साथ योगी भी जरूर बनना है। बाबा को ज्ञानी तो आत्मा और योगी तो आत्मा दोनों पसंद है। वरदान, मेरेपन की स्मृति से स्नेह और रहम की दृष्टि प्राप्त करने वाले समर्थी संपन्न भव। इसका अर्थ है जो बच्चे बाप को पहचान कर दिल से एक बार भी मेरा बाबा कहते हैं तो रहम के सागर बाप दादा ऐसे बच्चों को रिटर्न में पदम गुना उसी रूहानी प्यार से देखते हैं। यह इस समय हमारे लिए बहुत बड़ा प्राप्ति है। रहम और स्नेह की दृष्टि उन्हें सदा आगे बढ़ती बढ़ाती रहती है। ये तो ये थमके नहीं जाता, रोक नहीं जाता, उसको तो बाबा चलाते ही रहते हैं। ये रूहानी मेरेपन की स्मृति ऐसे बच्चों के लिए समर्थी भरने की आशीर्वाद बन जाती है। बाप दादा को मुख से आशीर्वाद देने की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन सूक्ष्म स्नेह के संकल्पों से हर बच्चों की पालना होती रहती है, ऑटोमेटिक होती रहती है। स्लोगन, जो बाप के प्यारे हैं उनका अन्य किसी व्यक्ति व वैभव से प्यार हो नहीं सकता। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति। आज 12 अप्रैल 2023। आज बाबा बोले, मीठे बच्चे, ज्ञान अमृत है और योग अग्नि है। ज्ञान और योग से तुम्हारी सब दुख दर्द दूर हो जाएंगे। आज के प्रश्न, कौन सा रस ज्ञान से प्राप्त होता है, भक्ति से नहीं? उत्तर, जीवन मुक्ति का रस। भक्ति से किसी को भी जीवन मुक्ति का रस नहीं मिल सकता। बाप जब आते हैं तो बच्चों को जो डायरेक्शन देते वही ज्ञान है, उसी पर चलने से स्वर्ग की राजाई अवश्य मिल जाती है। आज का गीत है, भोलेनाथ से निराला कोई नहीं, गोरेनाथ से निराला कोई नहीं। ओम शांति। बच्चों का भोला बाबा बच्चों प्रति समझा रहे हैं। इसको कहा जाता है शिव भोला बाबा। हमेशा शिव को बाबा कहा जाता है। कोई चित्र देखे व न देखे, परंतु याद करते हैं शिव भोलानाथ। शंकर व विष्णु व ब्रह्मा को भोलानाथ नहीं कहेंगे। भोला अक्षर कहने से मनुष्य की बुद्धि में निराकार शिव बाबा का ही चित्र आता है। अब तुम बच्चे प्रैक्टिकल में जानते हो, इस समय तुम स्टूडेंट होकर के सामने बैठे हो और भोलानाथ बाबा कहने से भक्ति मार्ग वालों का कोई मुख, मुख मीठा नहीं होता है। भल कितनी भी महिमा करते रहे, मुख मीठा नहीं होगा। अब तुम बच्चे जब शिव बाबा को जान गई हो, शिव बाबा को तुम याद करते हो प्यार से, बाबा कहने से बच्चों को प्रॉपर्टी भी जरूर याद पड़ती होंगे। तुम बच्चे जानते हो वही शिव बाबा है, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप भी उनको ही कहा जाता। वो है भोलानाथ, वो है तुम्हें मुक्ति देने वाला। झाड़ का एक ही बीज होता है ना, तो मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ का भी वो एक बीज ही है, जिससे फिर मनुष्य सृष्टि रची जाती है। क्योंकि बाप हो गया ना तुम्हें प्रॉपर्टी देने वाला, राज्य देने वाला, विश्व का मालिक बनाने वाला। बाकी सब हुए उनके बच्चे। भक्तों का भगवान बाप एक ही है ना। भक्त तो याद करते हैं भगवान को, परंतु पूरा जानते ही नहीं, बायोग्राफी समझते ही नहीं। ये भी ड्रामा में नोद है भक्तों को भगवान को ना जानने का। बच्चों को इस ज्ञान और योग बल से सदा खुशी बना में तो खुशी बनाई में छिप जाता हो।
ज्ञान सागर भी एक ही है, जैसे वो पानी का सागर भी एक ही है, उनको बांटा गया है। यह इंडिया का सागर है, यह फलाना का सागर है। वास्तव में सागर एक ही है ना। सतयुग में इस सागर को बांट नहीं सकते, एक ही सागर रहता है जिसके तुम मालिक बनने वाले हो। यह बहुत खुशी का बात है। वहाँ इतने खंडों थोड़ी ही रहते हैं सतयुग में। एक बाप की एक राजधानी रहती है, एक राज्य होगा, एक भाषा होगा, तो दिमत नहीं होंगे, रावण नहीं होगा। इसी भारत पर वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी का एक ही राज्य था, आदि सनातन देवदेवी का राज्य था। देवी देवताओं का राज्य को भगवान भगवती का राज्य भी कहते हैं। बेलायत वाले गॉड गॉडेस कहते हैं ना, परंतु जानते नहीं कि वो कब राज्य करते थे, कैसे राज्य पाया, तो कौन सा पढ़ाई करने से यह राज्य मिल सकता है, कौन सा तपस्या करने से यह राज्य मिल सकता है। उनसे ज्ञान गंगाएं निकल सारे विश्व को सद्गति देती है। असली बात तो इस समय जब तुम शूद्र से ब्राह्मण बने हो, भगवान का सामने बैठे हो, स्टूडेंट बने हो, तो भी तुम्हें पता लगता है। इसको ज्ञान अमृत भी कहते हैं। अमृत शब्द से ही फिर पुजारी लोग चरण धोकर वो अमृत बना करके पीते रहते हैं। वो तो अंधश्रद्धा हो गया। वास्तव में उसको अमृत कभी नहीं कहा जाता। आजकल दवाइयों का भी नाम अमृत रखा गया है। फलाने फल का नाम भी अमृत फल रखते हैं, फलाने औषधि की को भी तो ये अमृत रखा जाता है, जिससे सब दुख दूर होते हैं। कोई कोई का ये मानना है, कोई कोई का ये वर्णन भी होता है, वो भी बात सही नहीं है। ये तो बाप बेट बच्चों को योग सिखाते हैं ना, इस समय तुम राजयोग सीखते हो। योग को अमृत नहीं कहा जाता। योग अग्नि से तुम्हारी सब बीमारियां एक जन्म के लिए दूर होगी, इस जन्म की नहीं। एक जन्म तो सतयुग त्रेता का, ये दोनों योग का एक जन्म तुम्हें मिलने वाला है। इससे तो अंत तक भोगते रहेंगे। ये जन्म तुम्हारा कलयुग, द्वापर युग, कलयुग तो, तो दुख भरा जीवन है। यह है योग की बात। बाप कहते हैं बच्चे योग लगाओ तो तुम्हारी सब बीमारियां नष्ट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, फिर कब बीमार होंगे ही नहीं। तुम पुरुषार्थ करते हो बाप से हेल्थ वेल्थ लेने के लिए ना, तुम बहुत खुशी खुशी से बाबा से मिलने के लिए आते हो। वहाँ कोई बीमार होती ही नहीं सत्ययुग में। मैं तुमको ऐसे कर्म बच्चा सिखलाता हो जो कभी तुम्हें बीमार होगा ही नहीं। तो एक गारंटी जीवन तुम्हें मिलना है। सत्ययुग त्रेता में एक और जीवन तुम्हें गारंटी जीवन प्राप्त होता है। कहते हैं बेश भगवान ने तो शस्त्र बनाते हैं, परंतु ये तो सब ड्रामा में नोद है, नाम पर गया है बेश भगवान का। तो यह है बना बनाया ड्रामा।
जो कभी घटती भी नहीं, मिटती भी नहीं, नया भी कुछ होता नहीं। जो भी तुमने देखा वो सब ड्रामा में नोद है, अनादि बना बनाया है, यो अदली बदली नहीं हो सकता। भक्ति मार्ग द्वापर से प्रारंभ हो जाता है। भल कोई कितने भी भक्ति करे, शास्त्र परे, परंतु वापस कोई जा नहीं सकता। यह अविनाशी ड्रामा में नोद है जिसका जो होने वाला। सतो प्रधान से तम प्रधान में जरूर आना ही है। इस कर्मक्षेत्र से बाहर कोई जा नहीं सकता। तुम बच्चे जानते हो, हम सो सतो प्रधान थे, अब हम सो तम प्रधान बने हैं। ड्रामा अनुसार बनना ही है ना। भक्ति मार्ग में रात शुरू हो अंधियारा हो जाता। पहले इतना अंधियारा नहीं होता जितना अभी है। कलयुग का अंत है ना। रात को भी पहले सतोप्रधान फिर सतो रजो तमो कहा जाता। धीरे धीरे कला कमती होती होते घोर अंधियारा हो जाता। यह है बेहद का सिस्टम, बाबा समझाते हैं। अभी सृष्टि पर बेहद का ग्रहण लगा हुआ है, एकदम घोर अंधियारा हो गया ना। इस समय सारा दुनिया इस समय पापग्रस्त हो गया, कोरितुल्य हो गया। तो इस चंद्रमा की बात नहीं, जो धरती को तो आलू देने वाला, यह चंद्रमा का कोई बात नहीं, यह सारे विश्व की बात है, सभी मनुष्य आत्मा का बात है। रावण का ग्रहण लगा हुआ है ना हर एक में, नारी में भी पुरुष में भी। द्वापर से लेकर सारे विश्व को ग्रहण लगना शुरू होता है, थोड़ा थोड़ा तो लगता जाता है, ढाई हजार वर्ष लगता है, जबकि अंत में भारत बिल्कुल ही काला हो जाता है। अभी है बिल्कुल घोर अंधियारा, घोर सोजरा, अर्थात दीन बनाने वाला है बाप, पतित को पावन बनाने वाला है बाप। माया रावण फिर रात घोर अंधियारा बनाती है, दोनों का अलग अलग। बाप तो बाप ही होते हैं, राम तो राम ही होता है, लेकिन रावण का बहुत दुष्प्रभाव पड़ जाता है। भक्ति करते भगवान को याद करते ही आते हैं। ढाई हजार साल हमने भक्ति करते भगवान को याद करते आया, लेकिन भगवान को हम जाना नहीं। भगवान भगवान को तो याद नहीं कहेंगे, नहीं करेंगे। सर्वव्यापी की ज्ञान बच्चों को समझाना चाहिए। गॉड फादर इज वन। तो ये अंधश्रद्धा हमारे ऊपर बैठ गया है, ये अंधश्रद्धा को हमें निकालना चाहिए। वो है मनुष्य सृष्टि का बीज रूप, वो बाबा है, वो चैतन्य है, सच्चिदानंद है, बाकी सब है रचना। रचना की ऐसी महिमा कभी हो नहीं सकता। अगर कोई आत्मा सो परमात्मा कहे तो उनकी महिमा गाई नहीं जा सकती। गायन इस समय तो एक बाप का ही है जो पतित पावन है, सबको उद्धार करने वाला। वो पतित पावन मनुष्य सृष्टि का बीज रूप सत है, चैतन्य है, उसको एक साथ सच्चिदानंद कहते हैं। आनंद का सागर है, ज्ञान का सागर है, दया का सागर है। कोई भी मनुष्य की यह महिमा हो नहीं सकता, वो तो सर्वशक्तिमान है।
वो रूप में भी बिंदु, गुण में भी वो सिंधु है। ज्ञान से जीवन मुक्ति का रस एक सेकंड में आ जाता है, है ना। भगवान वाचो गीता में है ना, यज्ञ जप तप तीर्थ आदि करना, वेद पढ़ना, यह सब भक्ति मार्ग है, यह विस्तार है। इनसे कोई भी मेरे पास मिल नहीं सकता। पिछाड़ी में सबको पार्ट बजाने आना ही है परमधाम छोड़ करके। गॉड फादर इज वन है ना, वही करण करावनहार है। इसीलिए ब्रह्मा से सतयुगी आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कराते हैं। मनुष्य को करण करावनहार नहीं कहेंगे, ये मनुष्य का टाइटल नहीं। गॉड को ही क्रिएटर डायरेक्टर कहा जाता। बच्चों को डायरेक्शन देते रहते हैं, डायरेक्शन को ज्ञान कहा जाता। इस समय तुम्हें अमृत मिलता है, डायरेक्शन मिलता है, ज्ञान मिलता है। तुम बच्चों को खुद बैठ बाबा समझाते हैं, सामने बैठ करके समझाते हैं, तुम स्टूडेंट बन जाता हो, वो शिक्षक बन तुम्हें पढ़ाते हैं। आत्मा इन आंखों से देखती है तो आंखों से नहीं दिखती है, भ्रुकुटी के बीच में रहती है। ये अनुभव करना है, रियलाइजेशन करना है। मुख से बोलती है। परमपिता परमात्मा भी जब आते हैं तब तो मुख से ही ज्ञान सुनाते हैं। ब्रह्मा मुख किराया में लेते हैं, कहते हैं मैं इस रथ में रोती होकर के बैठा हूँ, तुमको सहज राजयोग सिखलाता हो, तुम राज ऋषि हो। कितना बड़ा टाइटल बच्चों को देते हैं। ऐसा कोई मनुष्य नहीं जो कहे कि हे लाडले बच्चे तुम राज ऋषि हो। सिवाय बाप के कोई को ताकत नहीं बात करने की। तो बाबा आत्मा से बात करते हैं, आत्मा को ये सुपर टाइटल देते हैं। बाप ही कहते हैं बच्चे, इनकी आत्मा भी सुनती है, ब्रह्मा की आत्मा इनको भी कहते हैं हे बच्चे तुम राज ऋषि हो। ब्रह्मा को भी टाइटल मिलता, ब्रह्मा बच्चों को भी टाइटल मिलता। तुमको राजाई के लिए हमें शिक्षा देनी है। पाँच हजार वर्ष पहले मैंने तुमको शिक्षा दी थी ना, हर पाँच हजार वर्षों बाद हम शिक्षा देने के लिए आते हैं परमधाम छोड़ के। ऐसे कोई साधु संत आदि कह न सके। बाबा इतना गारंटी बात कहते हैं, इतना स्पष्टीकरण कर देते हैं, बाप ही समझाते हैं। उनको खिबाया भी कहते हैं। हमको इस भव सागर से, विषय सागर से निकाल करके खीर सागर में ले जाना। तुम बड़े आराम से बैठे रहेंगे, निश्चिंत रहेंगे, चिंता का कोई बात नहीं। तुम बेफिक्र बच्चा हो ना। अब तुम जानते हो, बाप कहते हैं मैं ब्रह्मा तन में प्रवेश करता हूँ, फिर यह ब्रह्मा सरस्वती विष्णु का रूप बनते हैं। तुम विष्णुपुरी के मालिक बनते हो ना। तो यह है गुप्त बात। इस समय बाबा भी गुप्त हो, तुम भी गुप्त हो, और बाबा जो सुनाते हैं ये ज्ञान भी गुप्त हो। तुम बच्चे ही जानो और ना जाने कोई। पहले पहले जब कोई आते हैं तो उनको समझाना चाहिए गॉड फादर इज वन. तो जरूर बाकी इतने सब उनके बच्चे ठहरे, एक ही तो तुम्हारा परिचय होना चाहिए। इससे तुम्हारा बहुत खुशी होना चाहिए। परमपिता परमात्मा एक ही है, वो है मनुष्य सृष्टि का बीज रूप। सभी भक्तों का भगवान सबको सुख देते हैं।
यहाँ कलयुग में तो बहुत दुख ही दुख है ना, घर घर में रोला है, घर घर में दुख अशांति है, मनुष्य त्राही त्राही करते रहते हैं। सतयुग में दुख की कोई बात नहीं, वहाँ कोई रावण होगा नहीं। तो यहाँ तो सारी दुनिया में ढेर भक्त है, यह मंदिर मस्जिद आदि सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। सतयुग में यह सब होते नहीं, वो है भक्ति कल्ट, यह है ज्ञान कल्ट। जब रात शुरू होती है तो पहले पहले स्वप्नाथ का मंदिर बनाते हो तुम। तो तुम्हारे पास जब कोई आते हैं तो पहले पहले उनको समझाओ कि गॉड फादर इज वन, गॉड हमारा माता है, पिता है, बंधु है, सखा है। भारत में ही गाए जाते हैं ना, तो मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख धन रे। यह है मादर फादर कंट्री। जगदम्बा जगत पिता होते हैं ना, हमें दिशा दिखाने वाला, त्याग तपस्या करके हमें राह दिखाने वाला। दिलवारा मंदिर भी एक्यूरेट बना हुआ है, लक्ष्मी नारायण का चित्र मंदिरों में एक्यूरेट बना हुआ है, लेकिन ओरिजिनल चित्र तो निकाल ना सके। क्यों? कोई एक्टर का ही चित्र लेकर के फिर बनाते हैं ना। उन्हों को तो राज्य किया तो सतयुग में मनुष्य कहते भी हैं सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था। लक्ष्मी नारायण के बचपन की कोई हिस्ट्री जियोग्राफी नहीं है, राधे कृष्ण ही है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाते हैं, फिर नारायण अष्टमी कहाँ गई? तो ये छोटी छोटी बात को हमें चिंतन करना चाहिए। श्री कृष्ण को फिर द्वापर में ले गया है, बहुत दुख का बात है। राधे कृष्ण तो प्रिंस प्रिंसेस है, वास्तव में सतयुग का पहला प्रिंस है। तुम यहाँ बैठे हो स्वर्ग का मालिक बनने के लिए, यह राजयोग है, राजा स्थापन हो रही है, तुम कितना खुशी में हो। और प्रिसिस्टर ऐसे नहीं कहेंगे कि मैं क्रिश्चियन राजा स्थापन करता हूँ बा सिख राजा स्थापन करता हूँ, नहीं। तुम नई दुनिया में राजा लेने के लिए शिक्षा पा रहे हो, यह वंडरफुल बात है ना। गॉड फादर है स्वर्ग का रचयिता, तो जरूर उनसे हमको स्वर्ग की राजाई पाने का हक है ना। जन्म सिद्ध अधिकार है, बर्थ राइट है। सतयुग में राजाई थी, मनुष्य सृष्टि कैसे क्रिएट करते हैं अभी तुम जानते हो। भगवान वाचो, यह है हमारी मुख वंशावली, बाकी सब है रावण की कोख वंशावली। वो ब्राह्मण कोख वंशावली, तुम ब्राह्मण मुख वंशावली हो। कितना तुम्हें खुशी होना चाहिए, तुम समझा सकते हो। ब्रह्मा की औलाद जरूर ब्राह्मण ठहरे ना। ब्रह्मा है प्रजापिता ब्रह्मा, तो उनकी संतान भी ब्राह्मण ठहरे। ब्राह्मण के बच्चे ब्राह्मण होते ही है ना। तुम हो ब्रह्मा की सच्ची औलाद ब्राह्मण। ब्राह्मण है सबसे ऊंचा। ब्राह्मणों को चोटी में, चोटी में रखा जाता है। यह बहुत सम्मान, बहुत ये ऊंचा टाइटल है। जैसे ऊंचते ऊंच भगवान शिव बाबा को त्रिमूर्ति से उड़ा दिया है, वैसे ऊंचते ऊंच ब्राह्मणों को भी चोटी से उड़ा दिया है। यह बहुत बड़ा गलती किया। बाकी तो चित्र तो बाकी ठीक है, विराट रूप में ब्राह्मणों को नहीं दिखाते, शिव बाबा को नहीं दिखाते, सिर्फ कहते हैं देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, लेकिन इससे ऊपर दो होना चाहिए ना, ब्राह्मण होना चाहिए, इससे ऊपर शिव बाबा होना चाहिए। पहले पहले तुम ब्राह्मण हो, तुम कितनी भारी सेवा करते हो, सोशल वर्कर हो, रूहानी सोशल वर्कर। इस समय देवताओं को भी ये टाइटल नहीं मिलता। अब नया कोई आता है तो जास्ती माथा नहीं मारना है, पहले पहले परिचय देना है बाप का, यही तुम्हारा परम कर्तव्य है। वो है स्वर्ग का रचयिता, देवता ही स्वर्ग के मालिक थे ना। फिर चौरासी जन्म लेते लेते अब वो शूद्र वर्ण के हो गया, फिर उनको ब्राह्मण बनाते हैं। भगवान का इतना दया है, भगवान का इतना मेहनत है, तो वर्ण भी है ना, विराट रूप का चित्र भी है। उसी बाप को सब भूल गए हैं, बहुत अफसोस का बात है। देखो बाप दादा कितना क्लियर कर समझाते हैं, बच्चों को भी सीखना है, तो ये क्लियरिटी सभी को पसंद है। तो ये ज्ञान को हो, ये अमृत को हो, हम सभी बच्चों को बहुत क्लियर से, डिफाइन से बात करना चाहिए, तब सभी का बुद्धि का ताला खुले। अच्छा, मीठे मीठे सिखलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, हम राज ऋषि हैं, स्वयं भगवान हमें राजयोग सिखाकर राजाई का वर्षा देते हैं, तो इस नशे में रहना है। नंबर दो, योग अग्नि से विकर्म का दग्ध कर सब बीमारियों को सदा के लिए मुक्त कर देना है। इस जन्म के कर्मभोग को याद में रह करके चुक्त करना है। आज का वरदान, पवित्रता की विशेष धारणा द्वारा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करने वाले ब्रह्मचारी भव। इसका अर्थ है ब्राह्मण जीवन की विशेष धारणा पवित्रता है। यही निरंतर अतीन्द्रिय सुख और स्वीट साइलेंस का विशेष आधार है। पवित्रता सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, लेकिन ब्रह्मचारी अर्थात सदा ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मा बाप के आचरण पर हर कदम चलने वाले। ये कठिन मार्ग तुम्हें इस समय अपनाना है। संकल्प, बोल और कर्मरूपी कदम ब्रह्मा बाप के कदम कदम ऊपर कदम हो। ऐसे जो ब्रह्मचारी हैं उनका चेहरा और चलन सदा ही अंतर्मुखी और अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति कराएगा। आज का स्लोगन, सेवा में त्रिकालदर्शी का सेंस और रूहानियत का इसेंस भरने वाली ही सर्विसेबल है। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति। आज 13 अप्रैल 2023 हम सुन रहे हैं साकार HINDI MURLI आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, आपस में अविनाशी ज्ञान रत्नों की लेन देन करके एक दो की पालना करो, ज्ञान रत्नों का दान करते रहो। प्रश्न, अपने आप को अपार खुशी में रखने का पुरुषार्थ क्या है? उत्तर, खुशी में रहने के लिए विचार सागर मंथन करो, अपने आप से बातें करना सीखो। अगर कर्म भोग आता है तो खुशी में रहने के लिए विचार करो। ये तो पुरानी ज्योति है शरीर, हम तो एक जन्म के लिए निरोगी काया वाले बन रहे हैं, सतयुग में जा रहे हैं, देवी देवता बन रहे हैं, जन्म जन्मांतर के लिए ये कर्म भोग समाप्त हो जाएंगे कम से कम एक जन्म के लिए। कोई भी बीमारी छूटती है, आफत हट जाती है तो खुशी होती है ना। ऐसे विचार कर खुशी में रहो। आज का गीत है माता ओ माता तुम ही हो भाग्य विधाता। ओम शांति। यह है माताओं की महिमा। वंदे मातरम। हे माता, तुम शिव बाबा के भंडारा से सबकी पालना करती हो ना? किस प्रकार की पालना करती हो? अविनाशी ज्ञान रत्न की पालना करती हो अथवा ज्ञान अमृत के कलश से तुम्हारी पालना होती है। तुम कितना भाग्यशाली आत्मा हो। तुमको शिव बाबा का भंडारा से अविनाशी ज्ञान रत्नों का खजाना मिलता है जो सारा दुनिया में किसी को नहीं मिलता। वास्तव में महिमा शिव बाबा की ही है। वो करण करावनहार है, वो करते नहीं, वो कराते हैं। माता है वास्तव में जगदम्बा, जरूर और भी माताएं होंगी। तो तुम्हारा झुंड, ये तुम्हारा इस समय शिव शक्ति सेना दुनिया को बदलने वाली हो। तो यह महिमा माताओं की है। माता हमारी बहुत अच्छी पालना करती है। यह हमारा खास अनुभव है। शिव बाबा के यज्ञों में जो रहने वाले हैं उनको उनकी भी पालना होती है और अविनाशी ज्ञान रत्नों से भी माताओं द्वारा पालना होती रहती है। मेजोरिटी माताओं की है ना, बहुत है जो भाई भी बहनों की पालना करते हैं, बहनों का काम करते हैं। दोनों एक दो से ज्ञान रत्नों की लेन देन करके एक दो की पालना करती है। ये बहुत बड़ा एक समझदारी, भाई बहन का, बहन भाई का बहुत रूहानी प्यार होता है।
इस दुनिया में तो एक दो के दुश्मन भी होते हैं, एक दो को विकार ही देते रहते हैं और नीचे गिराते रहते हैं। यहाँ अविनाशी ज्ञान रत्नों का खजाना बाबा तुम्हें देते हैं। तुम हो भाई बहन, ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ तुम्हारा टाइटल मिलती है, तुम्हारा नाम ही बहुत भारी है, बहुत महिमा है, जगदम्बा सरस्वती है ना। तो जरूर और भी बच्चे बच्चियाँ होंगे, तुम उनका संतान संतोति हो, तो अर्थात तुम्हारा फैमिली इस समय बन चुका है ईश्वरीय फैमिली। यह है तुम्हारा एक परिचय। तो ये भी समझने की बात है ना, जो अनुभवी है वो ही अनुभव कर पाएंगे। प्रजापिता लिखा हुआ है ना, ब्रह्मा को कहा जाता है प्रजापिता, तो जरूर कोई समय ब्रह्मा द्वारा प्रजा रची गई होगी। ब्रह्मा है शाकारी सृष्टि का पिता, अलौकिक पिता। गाया हुआ है प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण कुल की रचना हुई। आदि सनातन पहले पहले ब्राह्मण हो जाते हैं। वास्तव में आदि सनातन देवी देवता धर्म कहना यह भी रॉन्ग बात है। ये इस समय नहीं, वो तो सतयुग में होगा। तो ये आदि सनातन ब्राह्मण का जो धर्म जो है वो प्राय लोप हो गया। इस समय परमपिता परमात्मा आकर के तुम्हें शूद्र से ब्राह्मण बनाते हैं। आदि सनातन ब्राह्मण धर्मों का अभी शुरुआत करते हैं। देवता धर्म से भी पहले यह ब्राह्मण धर्म है जो तुम्हारा इस समय हीरे तुल्य जन्म है, जिसको चोटी कहते हैं, सबसे ऊंचा रखते हैं। तो इनको कहा जाएगा संगम युगी आदि सनातन ब्राह्मण धर्म। तुम कितना लाकीएस्ट आत्मा हो, कितना अच्छा राज है समझाने का। जो समझदार होगा वही तो समझा पाएंगे। बाबा ने समझाया है, पहले जब कोई आते हैं नया तो उनको बाप का परिचय दो, यह तुम्हारा परम कर्तव्य है। तो यह है मुख्य बात। ब्राह्मणों की तो राजधानी है नहीं, आज ब्राह्मण है काल ब्राह्मण शूद्र बन जाएंगे, आज ब्रह्मा कुमार काल शूद्र कुमार बन जाएंगे। लिखा जाता है ना, सतयुगी डीटी वर्ल्ड सॉवरेंटी तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है। तुम भाग्यशाली आत्मा हो, देवी देवता धर्म तो बरोबर है, परंतु उन्हों को यह राजधानी कब और कैसे मिलती है यह भी समझाना पड़ता है। दुनिया में किसी को ये नॉलेज नहीं है, इसीलिए त्रिमूर्ति चित्र सामने रखना जरूर है, क्योंकि तुम जब प्रदर्शनी करते हो तो चित्र ही तुम्हारा बड़ा पूंजी होता है। इसमें लिखा हुआ है स्वर्ग की बादशाही जन्म सिद्ध अधिकार है, किस द्वारा वो भी लिखना पड़े ना। यह बोर्ड बनवा कर हर एक अपने घर में लगा दो, ये परमात्मा का डायरेक्शन है। जैसे गवर्नमेंट के ऑफिसर्स, ऑफिसर्स के बोर्ड होते हैं ना, कोई पास तो मेडल्स रहते हैं, बेजेस रहते हैं, सबकी अपनी अपनी निशाना होती है, बड़े को बड़ा और छोटे को छोटा, तो तुम्हारी भी निशानी होनी चाहिए। बाबा डायरेक्शन देते हैं, अमल में नाना लाना तो तुम्हारा बच्चों का काम है, इसीलिए तुम्हें चिंतन करना चाहिए। तो कुछ विहंग मार्ग की भी सर्विस होना चाहिए, आज यहाँ कल वहाँ, जहाँ से भी तुम्हारा बुलावा आए तुम दौड़ के चले जाना चाहिए। यह बहुत मुख्य चीज़ है। डॉक्टर बैरिस्टर आदि सबके घर में देखो बोर्ड लगा हुआ होता है ना, तुम्हारी भी बोर्ड लगा हुआ हो कि आकर समझो शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की बादशाही कैसे देते हैं। भाइयों बहनों, तो ये निमंत्रण सबको बांटना है, देना है, खुशखबरी देना है। तो मनुष्य देख करके वंडर खाएंगे, तो अंदर आएंगे समझने के लिए। फ्लैट के बाहर भी लगा सकते हो, जिसका जो धंधा है वो बोर्ड लगाना चाहिए ना। बच्चे कुछ करते नहीं तो सर्विस भी होते नहीं, तो तुम सोडा वाटर बन जाते हो। इसलिए बाबा रोज़ तुम्हें डायरेक्शन देते हैं, रोज़ तुम्हें समझाते हैं। तो एक तो माया का वार होता है, निश्चय नहीं कि हम बाबा का पास जाते हैं, तुम्हारा कितना खुशी आना चाहिए। चौरासी जन्म का पार्ट पूरा हुआ, फिर नई दुनिया स्वर्ग में जाकर के वर्षा लेंगे, ये याद नहीं रहता बहुत बच्चों का। बाबा कहते हैं भल कर्म करो, फिर जितना समय मिले तो उसमें बाबा को याद करो, यह तुम्हारा बहुत कमाई हो सकता है। हम ढिढोरा पीटते हैं, यो सबका अंतिम जन्म है। बाबा ने सबको खुला छुट्टी दिया, सबको ये खुशखबरी दे दो। पुनर्जन्म मृत्युलोक में फिर नहीं लेंगे। तुम भी जानते हो ना, मृत्युलोक अभी खत्म होना ही है, दुनिया अभी बदलने वाली है। पहले निर्वाणधाम स्वीट होम में सबको जाना है, फिर आएंगे हम सतयुग में। बाबा कहते बच्चे तुम तो कर्मयोगी हो ना, क्या तुमको कछुआ जैसा भी अक्ल नहीं है क्या? तो वो देखो, वो भी शरीर निर्वाह और तो घास आदि खाकर कर्म इंद्रियों को समेट शांत में वो बैठ जाते हैं। तो उस प्रकार तुम्हें भी करना चाहिए। तुम बच्चों को तो बाप की याद में रहना है। जब तुम्हें अवसर मिलता है उस समय कर्म इंद्रियों को समेट करके बाबा को याद करना चाहिए, सुदर्शन चक्र फिराना चाहिए, अपने को मास्टर बीज रूप समझना चाहिए। बीज में झाड़ का सारा ज्ञान आ जाता है। इनकी उत्पत्ति कैसे होती है, पालना कैसे होती है, ड्रामा का चौरासी का चक्र कैसे फिरता है। चौरासी के चक्र के लिए यह गोला बनाया जाता है, जो मनुष्य को चौरासी जन्मों का ज्ञान आ जाता है, इजीली समझाया जाता है। बाबा ने समझाया है, बच्चे तुम सिर्फ चौरासी जन्म लेते हो मैक्सिमम, मिनिमम तो एक जन्म भी लेगा।
जो आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले हैं, अर्थात जो ब्राह्मण से देवता बनने बनने वाले हैं, तो उनके ही चौरासी जन्म गाए जाते हैं। तुम चौरासी जन्म को जानते नहीं हो, ब्रह्मा की रात और ब्रह्मा की दिन कहते हैं, इसमें चौरासी जन्म बिल्कुल आ जाता है। तो त्रिमूर्ति का बोर्ड बनाकर लिखना चाहिए, यह ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। तो ये हर एक ये कोशिश करे, इस प्रति अपने को नौछावर करे। लेना हो तो आकर लो, इस समय भगवान लुटा रहा है, अब नहीं तो कब नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं होगा, क्योंकि समय बहुत कम है। इस हवनहार महाभारी लड़ाई के पहले पुरुषार्थ करना चाहिए। ये भी बाबा ने पूरा ऑर्डिनेंस जारी किया। यह बोर्ड बनाना बहुत सहज है, चाहे त्रिमूर्ति लगाओ व शिव बाबा का लगाओ, नाम परमपिता परमात्मा शिव तो लगा हुआ है ना, तो वो है गीता का भगवान। इस समय वो आकर के ये स्पिरिचुअल नॉलेज दे रहा है जो कोई मनुष्य का पास नहीं। गीता में है ही राज्यों की बात है। तो हम लिखते हैं दैवी स्वराज्य ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है, यह है शिव बाबा और यह प्रजापिता ब्रह्मा, डिफाइन करना चाहिए। इन द्वारा वर्षा मिलता है, ब्रह्मा द्वारा वर्षा मिलता है, देने वाला है शिव बाबा। स्वर्ग में राजा रानी बनते हैं, राम क्या देते हैं, रावण क्या देते हैं, यह इस समय तुम जानते हो, सारा दुनिया नहीं जानते। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। ऐसे नहीं परमात्मा ही दुख देते हैं, परमात्मा ही सुख देते हैं। तो परमात्मा, तो इसीलिए वास्तव में तुम्हें समझना चाहिए, दुख देने वाला तो रावण पांच विकार है, जो ही विशेष बनाते हैं तुम्हें गिरावट, तुम्हें नीचे ले आता है, कोरे तुल्य बना देते हैं। सतयुग है शिवालय। बच्चों को भिन्न भिन्न प्रकार की समझानी रोज मिलती रहे मुरली से। बाबा रोज आकर के बच्चों को सिखाते हैं, समझाते हैं, तो खुशी में रहना चाहिए ना। तुम जानते हो शिव बाबा हमें पढ़ाते हैं, ऐसे नहीं कि साकार को याद करना है। शिव बाबा हमको ब्रह्मा द्वारा सहज राजयोग सिखाते हैं। शिव बाबा आती ही हैं प्रजापिता ब्रह्मा में। प्रजापिता ब्रह्मा और किसको कह नहीं सकते, ये टाइटल केवल एक एक को ही मिलता है, कल्प कल्प एक को ही मिलता रहेगा। ब्राह्मण भी जरूर चाहिए ना। ये तो पुरानी जुत्ती है, अभी कर्म भोग भोगते रहेंगे, फिर एक और जन्म के लिए तो इनसे छूट जाएंगे। ये बहुत खुशी का बात है। कोई बीमार छूटती जाती है तो खुशी होती है ना। जब डॉक्टर कहती हैं अभी कोई चिंता का कोई बात नहीं, तो घर में कितना रौनक आ जाता है। कोई आफतें आती है तो हट जाती है तो खुशी होती है। आफते आया हट गया, अभी खुशी खुशी में रहो। तुम भी जानते हो अब जन्म जन्मांतर की आफतें आ रही हैं, अभी हम बाबा के पास जाते हैं। ये हमारे लिए कोई दुख का बात नहीं, खुशी का बात है। यह है विचार सागर मंथन कर पॉइंट्स निकालना चाहिए। बाबा राय तो बतलाते हैं, ऐसे ऐसे अपने से बातें करो, बात करना सीखो। हमने चौरासी जन्मों का चक्र पूरा किया और बाबा का पास जाते हैं, फिर बाद में आएंगे सत्ययुग में, वैकुंठ में, फिर बाबा से हम वर्षा पाएंगे, साक्षात्कार भी करते हैं। इसमें परोक्ष और अपरोक्ष है। जैसे मामा को कोई साक्षात्कार नहीं हुआ, बाबा ने विनाश और स्थापना का साक्षात्कार किया, तो इनको भविष्य का साक्षात्कार एक्यूरेट हुआ है। परंतु पहले यह समझ में नहीं आया था कि यह विष्णु हम बनेंगे, पीछे समझते गए। बाबा धीरे धीरे बाबा में बहुत समझ आया है। इन विकारी गृहस्थ धर्मों से अब निर्विकारी गृहस्थ धर्म में जाते हैं। ततत्तम बाबा ने पूरा निश्चय कर लिया, निश्चय कर लिया, गैलफ लगाया और त्याग तपस्या पुरुषार्थ किया। वास्तव में माता पिता कौन है यह भी तो इस समय समझना चाहिए। वो तो निराकार, तो निराकार बुद्धि में है। पिता तो गॉड फादर ठीक है, तो वो निराकार है। माता तो निराकार हो ना सके। फादर निराकार है तो जरूर वर्षा देंगे। तो यहाँ आना पड़े ना, पिता को आना पड़े तब तो हमें वर्षा मिल जाएंगे, जो अपना आकर के परिचय देंगे। इसीलिए परमपिता परमात्मा का दूसरा नाम स्वयंभू है, जो आप आकर के अपना परिचय देते हैं। तो इनको, इनको माता पिता बनना पड़े, तो यो बड़ी मम्मा हो गई ब्रह्मा बाबा। दादा है निराकार, अर्थात परमपिता परमात्मा निराकार हैं, तो उनका बच्चा है हमारी अलौकिक पिता ब्रह्मा बाबा, वो है बड़ी माँ। कितनी वंडरफुल बात है, बाबा रोज हमें समझाते हैं। दादी अर्थात ग्रैंड मादर तो कोई बन ना सके, अर्थात शिव बाबा का स्त्री तो कोई है नहीं, क्योंकि शिव बाबा का कोई शरीर नहीं। तो यह ब्रह्मा तो मेल हो गया ना, क्योंकि मुख वंशावली है। तो ब्रह्मा को स्त्री बनाया, तो ब्रह्मा द्वारा हम बच्चों को इस समय तो ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण बनाया। बाबा कहते कितना गुच्छ राज है जो समझने का है। दुनिया वाले तो कुंभकर्ण का निद्रा में है, जो कि समझ करके समझाना चाहिए। तो कोई की बुद्धि में बैठ नहीं सकता कि माता पिता कौन है। वो समझते हैं कृष्ण के लिए कहते हैं। तो फर्क सिर्फ ये किया ना, ये छोटा सा भूल, तो शिव बाबा का जगह में कृष्ण का नाम डाल दिया, इसको कहा जाता है एकच भूल। कोई तो कारण बनना चाहिए ना।
तो क्या भूल होती है जो भारत इतना दुखी होता है? अभी तुम जानते हो किसने भुलाया, कारण क्या हुआ जो भूल गए। बराबर माया रावण ने बेमुख कर दिया। जैसे बाबा करण करावनहार है, वैसे माया रावण भी करण करावनहार है। बाप करण करावनहार है सुखदाता, और वो माया करण करवनहार है दुखदाता। तो माया बाप से बेमुख कर देती है। तुम हमारी बच्चे हो ना, तुमको वर्षा लेना है, सिर्फ मुझे याद करो, तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे जन्म जन्म का। ये बाबा गारंटी देते हैं। ये बेहद के बाप से अभी इस समय मौत मिलती है ब्रह्मा द्वारा। गुरु ब्रह्मा तो मशहूर है ना, तो वो फिर कह देते हैं ईश्वर सर्वव्यापी। ये भक्ति में ये बात फैल गई है, बेअंत है। सर्वव्यापी भी कहते हैं, बेअंत भी कहते हैं। आगे हम भी समझते थे ये ठीक कहते हैं, क्योंकि हमें ढाई हजार साल माया का खप्पर में आ गया ना, तो माया हमें तो नाक से तो बहुत हमें नीचे गिराया। तो ये तो सहज है। कन्या की जब सगाई हो जाती है तो उनके पीछे एकदम चटक पड़ती है ना, वैसे अब तुम्हारी सगाई होती है शिव बाबा के से, शिव बाबा के साथ, तो उनकी चटक पड़ना चाहिए। शिव बाबा का साथ ही तुम्हारा लगन लगना चाहिए। बाप कहते बच्चे तुम मुझे याद करो, तुम्हारी आत्मा पवित्र बनेगी तो तुम मेरे साथ चलोगे। ये एक कंडीशन है। मैं तुम्हें नयनों की पालना पर ले जाऊंगा, नयनों पर बिठा करके ले जाऊंगा। सिर्फ तुम मुझे याद करो तो मैं गारंटी करता हूँ तुम पापों से मुक्त हो जाएंगे। एम ऑब्जेक्ट बिगर पुरुषार्थ कैसे करेंगे? यहाँ अंधश्रद्धा का कोई बात नहीं। ये शिव बाबा की कॉलेज है, तो वो है स्वर्ग की रचयिता। अमर लोक के लिए पढ़ा रहे हैं। अब तो मृत्यु लोक है, मृत्यु लोक खत्म हो जाएंगे, फिर सतयुग जरूर आएगा। तो यह चक्र फिरता ही जाता है, तो फिरता ही जाता है, तुम किस्मत वाले बन जाते हो। अच्छे अच्छा मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, कोछुए मिसल सब कर्म इंद्रियों को समेटकर बाप और वर्षे को याद करना है, कर्मयोगी बनना है, अपने आप से बात करनी है। नंबर दो, आपस में ज्ञान रत्नों की लेन देन कर एक दो की पालना करनी है, सबसे रूहानी प्यार रखना है। आज के वरदान, दिल के सच्चे संबंध द्वारा यथार्थ साधना करने वाले निरंतर योगी भव।
साधना अर्थात शक्तिशाली याद। बाप के साथ दिल का सच्चा संबंध होना चाहिए। जैसे योग में शरीर से एकाग्र एकाग्र होकर बैठते हो ना, वैसे दिल मन बुद्धि सब एक बाप की तरफ, बाप के साथ बैठ जाए तो यह है यथार्थ साधना, यथार्थ योग। अगर ऐसी साधना नहीं तो फिर आराधना चलती रहती है, जैसे भक्ति में करते आए हो, कभी याद करते रहते हो, कभी फरियाद करते रहते हो। वास्तव में याद में फरियाद की कोई आवश्यकता नहीं। जिसका दिल से बाप के साथ संबंध है वो निरंतर योगी बन जाता है। स्लोगन, करावनहार बाप है, इस स्मृति से बेफिक्र बादशाह बन उठती कला का अनुभव करते चलो। ओम शांति।